लिंक ओपन नहीं हो रही है। हाँ, बट लिंक ही ओपन नहीं हो रही। चेक, ओके, हो गया। So very good morning to all of you all. A very good morning to all my virtual students also, and to every one of you all who are sitting at the Delhi Gurukul. Hello everyone. So yesterday we had started with the basic provisions of law. अभी तक हमने सिलेबस की शुरुआत नहीं की है, सिर्फ कानून की दुनिया के थोड़े बहुत बेसिक प्रोविजंस जो है उसके बारे में हमने जाना था। आज और कुछ पाँच से दस मिनट हमारा इंट्रोडक्शन का होगा relating to what is law and, uh, who are the people who make the law, who are the people who execute the law, और फाइनली जुडिशियल इंटरप्रिटेशन जो है वो कौन करता है, और उसके बाद हम एक्चुअल सब्जेक्ट की शुरुआत करेंगे। But before that, whatever we have done yesterday, we will revise that and then we will move ahead. चलो आप लोग मुझे बताओ, first of all everyone please sit straight everyone. आज दूसरा ही दिन है, है ना, क्यों, क्यों थक रहे हो आप लोग? चलो बताओ मुझे, law और एक्ट दोनों सेम है या अलग-अलग है? Which is the broader word? Law में क्या एक्ट होता है? एक्ट के साथ-साथ क्या रूल्स भी होते हैं? रूल्स के साथ-साथ क्या केस लॉज भी देखे जाएंगे? अलॉन्ग विद that emergency वाले सिचुएशन में अगर कोई ऑर्डिनेंस, वेरी गुड, पास करना हो तो क्या ऑर्डिनेंस भी law का हिस्सा ही माना जाएगा? रेगुलेशंस एंड बायलॉज, क्या इन चीजों को भी law के ही वर्ल्ड में इंक्लूड किया गया है? अगर मैं आपको पूछूं एक्ट इस शब्द का क्या मतलब होता है, तो चार चीजें मिला के बनती है कोई भी आपकी एक्ट। कौन सी कौन सी चार चीजें बोलो? Section plus sub section plus clause plus sub clause, ये चारों चीजें मिला के बनता है आपका एक्ट। बट सिर्फ एक्ट पढ़ने से क्या आपको पूरे प्रोविजन का अंदाजा आएगा? नहीं। एक्ट के साथ साथ क्या आपको रूल्स भी पढ़ने होंगे? बहुत बार इनफैक्ट आप कंपनीज एक्ट में ही देखोगे, कंपनीज एक्ट में लिखा है as may be prescribed. As may be prescribed means it is according to the, it is according to the तो एक्ट, कंपनीज एक्ट के साथ साथ क्या आपको रूल्स भी पढ़ने होंगे? यस। और अगर उसी प्रोविजन से रिलेटेड कभी कुछ कोर्ट में डिसीजन आया होगा जहां पे हमारे ऑनरेबल जजेस ने उस प्रोविजन को इंटरप्रेट करके बताया होगा कि इस प्रोविजन को इस तरह से इंटरप्रेट किया जाता है, तो वो केस लॉ भी क्या हम इस जर्नी में देखने वाले हैं? हाँ या ना? यस। यही सारी चीजें हमने कल देखी थी। Along with that I also told you the reason why the Companies Act 2013 came into picture. In fact हमने एक रियल लाइफ केस स्टडी भी देखा था, और हमने कौन सी कंपनी का केस देखा था? सत्यम का स्कैंडल भी हमने देखा था, जहां पे हमने देखा था Ramalinga Raju and the promoter group ने कितना बड़ा कांड किया था कंपनी के नाम पे। ओके, जिसके वजह से पब्लिक का जो कॉन्फिडेंस है वो डिक्लाइन होते गया। And that is why this was one of the key factors we thought that we now had to introduce. It's high time now a new act has to be introduced. ऐसे करके ये थॉट का जन्म हुआ एंड धीरे धीरे करके ये नया कानून बना and finally in the year 2013 this particular act came into picture. 1956 के कंपैरिजन में आप बताओ 2013 के एक्ट में सेक्शन कम है या ज्यादा है? कम है, सेक्शन कम है, बट उसी को कॉम्पेंसेट करने के लिए हमने रूल्स को बढ़ाया है, क्योंकि रूल्स बनाता ही है रूलिंग पार्टी, सी जी, तो बनाना भी और उसको अमेंड भी करना आसान हो जाता है as compare to going in the parliament, क्योंकि पार्लियामेंट में तो रूलिंग पार्टी के साथ साथ क्या ऑपोजिशन पार्टी भी है, तो obviously things become a little complicated, है ना। तो इसीलिए रूल्स हमने ज्यादा रखे हैं और सेक्शंस हमने घटा दिए हैं as compare to the 1956 act. Yes और नो गाइस? अब देखो इसी कानून से रिलेटेड एक आखिरी बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताना चाहती हूँ and then we will move ahead. All this is basically the foundation, और इन चीजों को you know इन चीजों के बारे में पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है, because if I don't teach you this, if I don't teach you this, learning the acts is something that is secondary. आपको पहले ये पता होना चाहिए कि कानून बनाता कौन है, कानून एग्जीक्यूट कौन करता है और इसी कानून को इंटरप्रेट कौन करता है। और ये चीजें जो है, जो मैंने आपको कल भी बताई थी और आज भी अब मैं जो 5-10 मिनटों में आपको बताने वाली हूँ, it is common for every act that you are going to learn. Act ही छोड़ो, about why I am talking about my syllabus. अगर आप इनकम tax एक्ट की दुनिया में भी जाओगे तो इनकम tax की दुनिया में भी my dear friends, income tax is also a part of a law, क्योंकि इनकम tax एक्ट जो है, एक्ट, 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 एक्ट क्या हमारे law का ही हिस्सा होता है? यस। तो ये कानून को चलाने का सिस्टम पता होना जरूरी है, तब हम एक्चुअल कानून की दुनिया में कदम रख सकते हैं। तो देखो, कानून मतलब law, हाँ, this is just the Hindi word for law, law in English, और हिंदी में उसको कहते हैं कानून। इसी कानून को चलाने के लिए there is a three tier system. इसी कानून को चलाने के लिए there is a three tier system. Firstly is the, एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ। Firstly it is the legislative. So basically first three tier system, three tier system में पहला जो हमारा टायर है that is those people, yes, legislative body, those people who make the law, those people who make the law. But अब देखो, कानून बनाने वाले कानून बना लेते हैं, बट आम जनता हम उसको इज्जत नहीं देंगे। वैसे क्या बहुत सारे रूल्स हम बनाते हैं, स्कूल में हमने देखा था, स्कूल में <laughs> स्कूल में हमने देखा था कितने सारे रूल्स थे जो बनाए गए थे, ओके, बट बनाए गए होंगे हजार रूल्स, पता नहीं फॉलो किए होंगे बहुत कम, ओके। अब ऐसे केस में आप सोचो तो भी थोड़े बहुत रूल्स तो फॉलो हुए भी है। क्यों फॉलो हुए? क्योंकि हमने एक सिस्टम बनाया, हमने हेड गर्ल या जो भी हेड बॉय, फिर उसके बाद स्पोर्ट्स कैप्टन, प्रीफेक्ट्स, मॉनिटर्स, इन सब लोगों को हमने अपॉइंट किया था। क्यों अपॉइंट किया था? ये वही लोग थे जो देख रहे थे कि जो प्रिंसिपल ने रूल्स बनाए हमारे स्कूल के लिए, क्या वो रूल्स फॉलो भी हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। और अगर किसी ने रूल को फॉलो नहीं किया तो हम उसको पनिश करेंगे, हम रिमार्क देंगे। तीन रिमार्क हुआ तो उसके बाद पेरेंट्स को बुलाएंगे, तीन बार पेरेंट्स को बुलाया तो सस्पेंड कर देंगे। तो <laughs> पता नहीं कितने सारे शैतान यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो अब ऐसे केस में ये कुछ लोग हैं जो क्या कर रहे हैं, they are making it sure that all the rules which were made by the principal are being implemented by the students. Principal ने अगर सिर्फ रूल बना दिया और आपको रूल बुक दे दी, कोई घंटा इज्जत नहीं करेगा उसकी।
अरे कुछ सिस्टम ही नहीं है, nobody is checking whether you are coming on time, you are leaving on time, whether you are wearing the school uniform, whether you know your hair is neatly tied up, nobody is checking that. If nobody is checking that, आप बताओ कुछ कंट्रोल रहेगा? नहीं। और अगर कुछ कंट्रोल नहीं है, will people, will students follow these rules? No. तो रूल बना के भी क्या कुछ फायदा हुआ? नहीं हुआ। तो रूल बनाना जितना इंपॉर्टेंट है, forget about school rules, foundation की एग्जामिनेशन अभी ताजा ताजा आपने क्लियर किए, कितने न जाने टाइम टेबल आपने बनाए, मंडे के दिन से फॉलो करेंगे बस पक्का। आपको खुद को भी नहीं पता ये कौन सा मंडे है जिसके बारे में आप सोच रहे हो। सो, देखो, कोई भी कानून बनाना इनफैक्ट मैं कहूंगी एक तरह से आसान है। What is more challenging is उस कानून को इंप्लीमेंट करना। और अगर किसी का चेक नहीं है ना, चाहे वो बच्चा है या 100 करोड़ देने वाला आदमी है, अगर कोई कंट्रोलिंग अथॉरिटी नहीं है ना, किसी को कुछ घंटा फर्क नहीं पड़ता, कोई ना कोई पीछे होना चाहिए। अब पता है, जैसे कि देखो पूजा मैम ने कल बताया था कि अगर आपने इनकम tax नहीं दिया ना, इनकम tax डिपार्टमेंट आपको छोड़ो, आपके घर पे आके आपसे tax लेके वसूलेगा, रेड कर लेगा उन्होंने। तो अब वो डिपार्टमेंट है, इनकम tax एक्ट से किसी को डर नहीं लगता है, डिपार्टमेंट के लोगों से डर लगता है। हाँ है ना, ये एकदम सही बात है, दिल से मैं आपको ये कह रही हूँ। सो बेसिकली कानून बनाने वाले लोग तो कानून बना लेंगे, but what is more important is इनके बनाए गए कानून को इज्जत ये लोग नहीं दे पा रहे, वो लोग दे पा रहे जो उसको एग्जीक्यूट करा रहे। तो हम लोग you know principal से भी ज्यादा डरते हैं हमारे प्रीफेक्ट से, या जो क्लास का मॉनिटर होता है उससे सेटिंग करवा लेते हैं। <laughs> अरे प्रिंसिपल बाद में है, पहले मॉनिटर है, तो वैसी वो बात होती है। तो यहाँ पे what is equally important is along with the making of the law is the execution of the law, क्योंकि एग्जीक्यूशन जब तक नहीं हो रहा है तब तक law बना के फायदा क्या हुआ? हाँ या ना? तो बे-, फोन दे दो बेटा अभी आपका। अच्छा वॉच में क्या, बट ठीक है अभी आप साइलेंट पे कर दो उसको, ठीक है, नहीं तो फिर मैं आपकी I watch ले लूंगी। वैसे भी देखो कितनी गरीब हूँ, घड़ी भी नहीं हाथों में। <laughs> तो <laughs> तो सुनो मेरी बात, along with the making of the law, what is equally important is also the execution of the law. Traffic से रिलेटेड कानून बन गए कि हमें लाइसेंस लेके ड्राइव या राइड करना है, ट्रैफिक सिग्नल्स फॉलो करना है, बट रियलिटी में क्या होता है, जब हम आ रहे हैं प्रेस्टीज पॉइंट पे सुबह 8 बजे की क्लास में, वैसे तो है रेड मतलब स्टॉप, ग्रीन मतलब गो, बट जब क्लास आ रहे हैं ग्रीन तो मतलब गो, येलो तो मतलब गो फास्टर, और रेड मामा है या नहीं फिर गो। <laughs> तो अब देखो मामा है मतलब बराबर एग्जीक्यूट किया ना, तो वही वो चीज है। Execution is also an important factor. While this is important, making the law is important, but along with this what is also important is the execution part. और एक तीसरा हिस्सा होता है, वो ये होता है, देखो जैसे मैंने आपको बताया 150 इयर्स होने आए हैं कुछ ही दिनों में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को बनके। तो जिन्होंने इस कानून को बनाया आज के जमाने में शायद वो है भी नहीं, बट बहुत बार ऐसा होता है that we entered into a contract and now we are into a situation जहां पे हमने उसी प्रोविजन को जो 150 साल पहले बना था हमने किसी एक तरह से इंटरप्रेट किया है और कोई और उसे किसी और तरीके से इंटरप्रेट कर रहा है। कानून वही है, प्रोविजन तो वही है, बट उसके इंटरप्रिटेशन कुछ अलग-अलग आए हैं अलग-अलग लोगों के लिए। तो कौन सही, कौन गलत, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, ये आप और मैं नहीं डिसाइड करते हैं। उनके जो भी डिफरेंसेस है in the interpretation of the law will be gone in the court of law. ये हमारा जुडिशियल सिस्टम है और इसी कोर्ट में जाने के बाद फिर जो जजेस है वो उस प्रोविजन को इंटरप्रिट करेंगे और इंटरप्रिट करने के बाद कहेंगे कि ये प्रोविजन का मतलब ऐसा होना चाहिए, जिसके वजह से we come to a conclusion कि इनका जो इंटरप्रिटेशन वो सही है और इनका जो इंटरप्रिटेशन है वो गलत है। तो ऐसे केस में ये होगा और ऐसा नहीं होगा, और फिर वो जजमेंट देते हैं और अपना डिसीजन देते हैं in the court of law. So basically this is a three tier system, जहां पे फर्स्ट में होते हैं हमारे legislative bodies who basically make the law, who basically make the law. तो यहां पे आपको दिख रहा है they are the law makers. कल ही हमने देखा है पार्लियामेंट में हमारा कानून बना है, मतलब बेसिकली पार्लियामेंट में पास होने के बाद कोई भी एक्ट बनता है। हाँ, ऑर्डिनेंस है तो अलग बात है, पहले प्रेसिडेंट के पास जाएगा, तब हम कहेंगे ordinance is made by the president. तो president also has the power to make a law. Law, law is a very broad word. देखो law में क्या एक्ट भी है, रूल्स भी है, केस लॉज भी है, रेगुलेशंस भी है, बायलॉज भी है और ऑर्डिनेंसेस भी है या नहीं है। एक्ट बनता है पार्लियामेंट में, एक्ट बनता है पार्लियामेंट में, सीजी बनाता है हमारा रूल्स। सो बेसिकली कौन लॉ मेकर है, कौन law, मैंने ये नहीं कहा है कौन एक्ट के मेकर है, क्या मैंने बोला है कौन? Law के मेकर है। तो पहली बात तो लेजिस्लेटिव बॉडी में हमारे आएँगे both the houses of the parliament, क्योंकि उन्हीं के थ्रू क्या बनता है? एक्ट। फिर रूल्स कौन बनाता है? CG, central government. Ordinances कौन बनाता है? The president of India. Who is the current president of India? Draupadi. Yes or no guys? Along with that, regulations and bylaws are made by regulatory bodies. They are made by regulatory bodies. तो क्या इनको भी माना जा सकता है in this legislative body? अरे हाँ या ना? क्या ये लोग भी बनाएँगे हमारा कानून? फर्स्ट थ्री टायर सिस्टम में the first base, the first foundation is the lawmaker. Who could be the lawmaker? It could either be the parliament, it could either be the CG, it could either be the president of India, or it can also be a regulatory body who make regulations and bylaws. क्योंकि क्या regulations और bylaws भी law का हिस्सा है? जिन्होंने कल का सेशन देखा था वो कोरिलेट कर पाएँगे। Anyone who has joined from today, it's okay, raise your hand, it's okay. ठीक है, तो आप लोगों से सिर्फ एक विनती है, आप लोग क्या करना ना, कल का लेक्चर हमने यूट्यूब पे ही लिया था, उस लेक्चर को जरूर देख के आना, क्योंकि कुछ ये बेसिक चीजें हैं जो कल के प्रोविजन से रिलेटेड है। तो ऐसा हो सकता है आपको ये लगे कि पता नहीं क्या चालू है क्लास में, because these things are not taught at foundation level. Foundation में पहले से ही law आपके लिए बहुत नया सब्जेक्ट था, ये सारी चीजें अगर बोलती तो पूरा बाउंसर ही चले जाता भाई, तो वो मुझे नहीं करना था, इसलिए सही स्टेज पे सही चीज का नॉलेज देती हूँ। तो it is okay even if you have joined from today, it does not really make a difference. You only will have to take a little bit of extra effort and you will have to watch yesterday's lecture. Then you will understand what I am telling over here. 10 minute के बाद जैसे ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा ना, we are moving to the Companies Act, then we will be in line. सिर्फ ये 10 मिनट का कॉन्सेप्ट समझने के लिए आपको कल का पूरा 2 घंटे का लेक्चर देखना पड़ेगा, then we will be on the same page. बस ये कॉन्सेप्ट खत्म हो गया ना, then it's not going to be a big deal, then we are entering into the world of the Companies Act. ठीक है, तो देखो, फर्स्ट are the law makers. तो law मेकर्स जो होते हैं वो या तो पार्लियामेंट हो सकता है, सीजी हो सकता है, रेगुलेटरी बॉडी हो सकता है, या तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी हो सकता है। The second tier, the second pillar of this system is those people who are involved in the implementation of the law. Basically, these are the people who execute the law made by these people. जैसे कि पार्लियामेंट में इनकम tax एक्ट बना दिया हमने, but income tax act execute कौन करता है?
कौन करता है? Income tax department. Department के लोग make it sure that people are filing the returns. जिन्होंने रिटर्न्स नहीं फाइल किए उनके घर पे नोटिसेस भेजना। जिनके घर पे डिपार्टमेंट को शक है कि या तो वो कुछ छुपा रहे हैं या तो tax का इवेजन कर रहे हैं, उन लोगों के घर पे सर्वे नहीं तो रेड किया जाता है। तो ये वो लोग हैं, डिपार्टमेंट के लोग वो है जो मेक श्योर करते हैं कि जो कानून बनाए गए उनका ठीक से एग्जीक्यूशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। And finally, there, there is also one more foundation, and that is interpretation. कल मैंने आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल दिया था वोडाफोन कंपनी का। वोडाफोन कंपनी का with the income tax department. तो इनकम tax एक्ट बनी है इन द ईयर 1961। तब एक्ट बनाया गया और प्रोविजन में कुछ लिखा गया। आज ये कंपनी वोडाफोन लिमिटेड और डिपार्टमेंट लड़ रहा है कि ये प्रोविजन में क्या लिखा गया है, जिसकी वजह से उनको tax देना है या उनको tax नहीं देना है। बनाने वाले ने बना दिया, एग्जीक्यूट करने वाले एग्जीक्यूट करवा रहे हैं, बट जब हमें इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड कोई भी डिस्प्यूट अराइज होता है, इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड कोई भी डिस्प्यूट, कोई कह रहा है इसका मतलब ये है, कोई और कह रहा है उसका मतलब कुछ और है, तो इसी डिस्प्यूट को रिजॉल्व कराने के लिए you go in the court of law, और वहां पे आपके केस को रखा जाता है और समझने की कोशिश की जाती है कि यहां पे 1961 में जो एक्ट बनी थी उसमें क्या मतलब होना चाहिए, और उसी के हिसाब से इंटरप्रिटेशन किया जाता है by this judicial body, by this judicial body. So basically three tier system है ये मैकेनिज्म, थ्री टायर मैकेनिज्म है। First is the legislative body, second is the executive body, and third is the judicial body. Legislative body कानून बनाता है, executive body makes it sure that the law is being followed, and judicial body interprets the law and comes to a conclusion. जैसे कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, अगर हम कंपनीज एक्ट को देख रहे हैं तो कंपनीज एक्ट में स्पेशली हमने बनाया है एक tribunal, national company law tribunal. क्या है बोलो तो? नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, जिसको शॉर्ट में हम कहते हैं NCLT। Very good. Special courts भी बनाए हैं हमने कंपनीज एक्ट के अंदर। और एनसीएलटी के डिसीजन से अगर आप खुश नहीं, खुश नहीं हो तो you can go to the national company law appellate tribunal. जिसे हाई कोर्ट के डिसीजन से अगर आप खुश नहीं होते तो कहां जाते हो आप? Supreme court. वैसे ही अगर आप एनसीएलटी के डिसीजन से खुश नहीं हो ना तो आप जाते हो to the national company law Appellate tribunal. तो ये हमने क्या किया है, जुडिशियल बॉडीज बनाई है जो कानून को क्या करता है, इंटरप्रेट करता है। कानून को क्या करता है, इंटरप्रेट करता है। So this is the three tier system. One body makes the law, the second body makes it sure that the law that has been made is being executed. और कल जाके अगर कुछ डिफरेंसेस आ जाते हैं, कुछ डिस्प्यूट्स आ जाते हैं, कुछ इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड इश्यूज आ जाते हैं, तो judicial body interprets the law made and comes to a decision. Yes और नो गाइस? सभी के पास अपनी law की एक सेपरेट नोटबुक है, हाँ या ना? Very good. तो इस चीज को लिख लेंगे और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलो वर्चुअल स्टूडेंट्स, आप लोगों ने भी लिखना है। हो गया लिख के? एनसीएलटी का फुल फॉर्म है नेशनल कंपनी law ट्रिब्यूनल। हम्म, लिख लिया बेटा आपने? सब लोगों ने स्टिक नोट्स भी लाई है? कितने अच्छे बच्चे आप लोग, वेरी गुड।
चलो, I am assuming that you all are done with the writing part. I hope my assumption is correct. चलो, नहीं ऐसा नहीं है। Okay, let's move ahead. आज कुछ बेसिक चीजें देखेंगे हम लोग। What do you mean by a company? सवाल ये होता है, what do you mean by a company? But उसके पहले हमने फाउंडेशन में देखा पार्टनरशिप, फिर थोड़ी बहुत हमने हल्की सी झलक एचयूएफ के बारे में भी देखा था। तो बिजनेस तो हम बहुत तरीके से कर सकते हैं। It could be a sole proprietorship, it could be a partnership, it could be an LLP, it could also be a Hindu undivided family. But सवाल ये उठता है, इतने सारे टाइप्स है ऑर्गेनाइजेशन के, why a company form of organisation? क्यों आपके हिसाब से? चलो आपका फाउंडेशन में बेसिक हुआ है, आपके हिसाब से आपको क्या लगता है? Very good. First is separate legal entity. So company is separate from its members and its directors, and over and above that it also has a perpetual succession. So members आ रहे हैं, members जा रहे हैं, but company जैसी है वैसी की वैसी ही रहेगी। हाँ या ना? Yes, this was the point that I was waiting for. सबसे बड़ा advantage, yes, is liability is limited. अरे पार्टनरशिप में तो आपने देखा था, कल जाके अगर आपकी पार्टनरशिप की एसेट्स कम हो जाती है ना, आपको घर का पैसा निकाल के लायबिलिटीज को रीपे करना होगा। आपको घर का पैसा निकाल के लायबिलिटीज को रीपे करना होगा, because the liability of the partners is unlimited. एक तो उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है और प्लस वो जितने रिसोर्स डाल सकते हैं वो लिमिटेड रहते हैं, क्योंकि घर पे जितना पैसा मेरे पास रहेगा उतना ही तो मैं ऑर्गेनाइजेशन में डाल पाऊंगी। बट आप कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को समझने की कोशिश करो। कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में you have access to unlimited resource. हाँ, अनलिमिटेड असं कसं?
अरे आपके पास अगर कोई सपना है और वो जुनून है इस सपने को पूरा करने के लिए, तो आप क्या कर सकते हो? आप जा सकते हो आम जनता के पास। आम जनता के पास आप जाओगे, पब्लिक के पास जाओगे, पब्लिक एट लार्ज, हजारों लाखों छोड़ो, इंडिया में करोड़ों लोग हैं। हर कोई बंदे ने अगर दस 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 रुपए भी दे दिए, उस बंदे के लिए दस रुपए कुछ नहीं होगा, बट आपके लिए वो कितना सारा हो जाएगा। दस लाख लोगों ने भी आपको सिर्फ ज्यादा कुछ नहीं दस रुपए दे दिए, आपको तो कितने मिल गए ना, दस लाख इंटू दस, सौ लाख, मतलब एक करोड़। ये तो दस लाख लोअर अमाउंट मैंने कहा है, और दस रुपए तो मतलब क्या बोलो अब मैं, दस रुपए कहाँ जाते हैं आज के जमाने में, मतलब डिस्कस ही ना करें। आप सोचो कितना सारा एक्सेस है आपको फंड्स का। You can go to the public at large. आपने गुरु मूवी देखी है? गुरु मूवी, हाँ, इस मूवी में भी अभिषेक बच्चन, ओके, कहा जाता है this picture is based on Dhirubhai Ambani. Abhishek Bachchan का सपना था, he wanted to open a factory to manufacture polyester silk, okay, but उनके पास पैसे नहीं थे। He belong to a very poor family, but काम करने का जुनून था, एंथुजियाज्म था, तभी तो उन्होंने सोचा कि जो चीज की कमी है मेरे पास बट पब्लिक के पास है इन अबंडेंस, तो अब मैं क्या करूँगा, मैं पब्लिक के पास जाऊँगा। I will go with a public issue. मैं जनता के पास जाऊँगा और कहूँगा दस रुपए दो और शेयर्स ले लो, दस रुपए दो और शेयर्स ले लो, और आप बन जाओ मेरे कंपनी के मालिक। ऐसे करके दस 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 रुपए आप लोग दोगे और थोड़ा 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 करके मेरे पास आ जाएगा बहुत सारा पैसा, and then I will be able to set up a factory. एक छोटा सा सीन है गुरु पिक्चर का जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, तो आप को रिलेट कर पाओगे। And then I want to come to, ये तो मूवी है, रियल लाइफ एग्जाम्पल नायका का, पहले ये देख लो आप। I just open this, I hope अभी साउंड ठीक है। अमर है क्या क्लास में?
<laughs>
अरे मैं
ये मूवी देखी है आप लोगों ने? If not you all should watch it, it's a really good movie. बताओ ना आपको, एक सैटरडे या संडे में साथ में देखेंगे, जब भी, भी आपको समय मिले। आज सैटरडे है क्या? ओके, नहीं इसी के लिए कॉल किया था मैंने। ये देखिए यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, there is a small party in Abhishek Bachchan house, और उसी चीज के बारे में वो बता रहे हैं कि अब मुझे एक फैक्ट्री खोलनी है। तब उनके जो साले हैं वो पूछते कि भाई तू फैक्ट्री खोलेगा सही है, बट तू पैसे कहाँ से लाएगा? तब वो कहता है I will go for a public issue. सुनो,
नहीं बस।
नाही नाही, मला नको ते।
एक ही सांस में घड़ा। खींचो।
अरे क्या आप भी।
अरे नहीं पिएगा, बीवी डांटेगी इसकी।
रुक जाओ रुक जाओ, आ रहा है,
अरे बीवियाँ तो सबकी डांटती है, थोड़ा पी लो कम सुनाई देगा।
हाँ
हम्म।
हाँ, देर के लिए माफी चाहता हूँ।
अरे छोड़ो ना यार।
अभी सुनो,
काम ही कुछ ऐसा था। मैंने ट्रायल बैलेंस निकाला, पिछले छह महीने का मुनाफा तीन गुना हो गया है
मैंने ट्रायल बैलेंस निकाला, सुना क्या आपने? पिछले छह महीने का प्रॉफिट जो है, मुनाफा मतलब प्रॉफिट, वो तीन गुना हो चुका है, ऐसे वो कह रहे हैं।
हे, हे।
और केला सिल्क का भाव छप्पर फाड़ के निकल गया है।
ए, लेकिन खुश होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आज तक शक्ति परिवार ने 18 घंटे काम किया है, आज के बाद हम 25 घंटे काम करेंगे। पूछो क्यों? क्यों क्यों पूछो? हाँ, क्योंकि आज के बाद शक्ति परिवार से ट्रेडिंग नहीं करेगी। हाँ? केला सिल्क बनाएँगे हम, फैक्ट्री खोलने जा रहे हैं हम। <laughs> अंग्रेजी मशीन से अंग्रेजी नाम का केला सिल्क निकालेंगे, पॉलिएस्टर। हाँ।
गुरु, गुरु, गाड़ी खरीद ली, इसका मतलब ये नहीं तू फैक्ट्री बनाने के सपने देख ले।
<laughs> धत सर, जब तक सपने नहीं देखेगा तो इधर गाँव में जड़ा रहेगा तू।
पर गुरु,
पियो पियो।
और जमीन भी देख ली है जिग्नेश भाई, आपके गाँव के बिल्कुल पास, पच्चीस एकड़।
हाँ
<laughs>
संभल के चल, संभल के, इतनी जल्दी मत कर।
हम्म। अरे चलना कौन चाहता, मैं तो दौड़ना चाहता हूँ और तुझे गोद में लेके दौड़ रहा हूँ, हिलना मत, गिर जाएगा।
पैसे कहाँ से आएँगे? हाँ, कॉन्ट्रैक्टर है
अब वो पूछ रहा है पैसे कहाँ से आएँगे। अब सुनो, पैसे कहाँ से आएँगे,
क्या तू? बैंक वाले तुझे पैसा दे देंगे?
अरे कॉन्ट्रैक्टर को मारो गोली और बैंक की ऐसी की तैसी, हम जनता के पास जाएँगे और फैक्ट्री खोलेंगे।
हम जनता के पास जाएँगे।
10 रुपए दो और फैक्ट्री के मालिक बन जाओ।
पब्लिक इशू, फैक्ट्री कमाएगी ना तो हम भी कमाएंगे।
पब्लिक इशू।
पब्लिक इश्यू की परमिशन एक महीने में आ जाएगी।
ये हुई ना बात।
ये अरे, अरे, आप
हाँ? इसी पे एक और हो जाए। पियो पियो, अरे चलो।
गुरु तूने।
अच्छा ठीक है, तो <laughs> बाकी पीने पिनाने की बातें बाद में करते हैं, पहले यहां पे देखिए वो क्या कह रहे हैं, that I will go for a public issue. So basically एक ही चीज की कमी थी और वो थी पैसों की। तो उन्होंने क्या किया, वो शेयर्स का पब्लिक इशू किया और इसी पब्लिक इशू से उन्होंने थोड़े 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 पैसे जो है आम जनता से लिए और अपनी फैक्ट्री जो है वो खोली to manufacture polyester. So basically one of the biggest advantage of a company form of organization is that it can raise funds from the public at large. Partnership में ऐसा नहीं होता है, जो पार्टनर्स होते हैं वही ओनर्स होते हैं और वही होते हैं मैनेजर्स और वही कैपिटल इंट्रोड्यूस करते हैं। एक बंदा ज्यादा से ज्यादा कितना कैपिटल लाएगा, बट यहां पे हमने कंपनी को अलग, डायरेक्टर्स को अलग, कंपनी को अलग, मेंबर्स को अलग माना है। और ये कंपनी जो होती है, this company goes for an public issue. जैसे कुछ समय पहले ही आपने देखा था नायका का आया था एक आईपीओ, हाँ या ना? अमर इंटरनेट कनेक्ट कर देना। So initially Nykaa was a private company which got converted into a public company, and then this public company came up with an IPO, जहां पे नायका ने क्या किया, अपने शेयर्स इशू किए और इसी शेयर्स से रेस किए बहुत सारे फंड्स। ये जो है ये प्राइवेट कंपनी नहीं कर सकती है, या ये चीज जो है पार्टनरशिप फर्म, एचयूएफ या सोल प्रोप्राइटरशिप नहीं कर सकता है। अगर आपको पब्लिक इशू करना है आपको होना पड़ेगा एक पब्लिक कंपनी। यस और नो गाइस? और ये हमने इन जम, इस जमाने में रिसेंटली आपने देखा है कितने सारे कंपनीज का आईपीओ आया है। क्या आप कुछ एग्जांपल्स मुझे दे सकते हो? एलआईसी, वेरी गुड, कुछ महीने पहले ही आया, 4-5 महीने पहले। और पेटीएम, और एक और एक है फूड चेन, यस, जोमैटो। और अगर हम कॉस्मेटिक्स और फैशन देखें तो नायका का आया था एक आईपीओ। इन कंपनीज ने क्या किया तो फाल्गुनी जी जो है, जो इस कंपनी के प्रमोटर है, डायरेक्टर है and of course share holder भी है, उन्होंने क्या किया, अपनी प्राइवेट कंपनी को कर दिया एक पब्लिक कंपनी में कन्वर्ट और फिर वो लेके आ गई एक आईपीओ।
In fact one of the, uh, female business women में उसने अपनी कंपनी को एक यूनिकॉर्न कंपनी बनाया। ठीक है, ये एयरटेल किसका है ये वाला? अच्छा, इसमें प्रॉब्लम है शायद लैपटॉप में। हाँ, संभालो अपने आप को। ये देखिए। <laughs>
ब्यूटी कॉस्मेटिक
ओके, ये आप स्टोरी सुनिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि why and how it came up with an IPO. सुन लो पहले आप।
नायका, नायका को कौन नहीं जानता। ब्यूटी कॉस्मेटिक्स एंड वेलनेस के फील्ड में ये कंपनी टॉप पर आती है। एंड जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि नायका एक ऑनलाइन रिटेलर चेन है जो कि आज की इंडिया के घर घर में फैली हुई है। और नायका के नाम से ही पहचान मिली फाल्गुनी नायर को, जो कि नायका की सीईओ है। एंड आज की इस वीडियो में मैं फाल्गुनी नायर की ही जर्नी के बारे में बताने वाली हूँ, जिनका नाम फोर्ब्स की लिस्ट में India second richest self made women के तौर पे होने जा रहा है। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। तो शुरू करते हैं। नायका की founder and CEO Falguni Nayar का जन्म 19 फरवरी 1963 को मुंबई शहर के एक गुजराती परिवार में हुआ था। उनके पिताजी की खुद की एक बियरिंग कंपनी थी। उन्होंने द न्यू इरा स्कूल से अपनी शुरुआती शिक्षा प्राप्त की। intermediate पूरी करने के बाद उन्होंने कॉमर्स स्ट्रीम से ग्रेजुएशन की और फिर आईआईएम अहमदाबाद से मास्टर्स की डिग्री पूरी की।
वहाँ से अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद मई 1987 में अपने साथी आईआईएम अहमदाबाद में पढ़ रहे संजय नायर से उन्होंने शादी कर ली। अपनी education पूरी करने के बाद फाल्गुनी नायर ने कोटक महिंद्रा कैपिटल कंपनी में 18 साल तक इन्वेस्टमेंट बैंकर से लेकर कैपिटल इन्वेस्टमेंट मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर काम किया। सब कुछ अच्छा चल रहा था, अच्छे ओहदे वाली नौकरी थी, पर वो कहीं ना कहीं अपने काम से खुश नहीं थी। उनका सपना कुछ अलग करने का था, दुनिया में अपनी अलग पहचान बनाने का था। अपने इसी जज्बे और जोश के साथ 2012 में 50 साल की उम्र में उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी। फाल्गुनी नायर ने नौकरी छोड़ने के बाद अपना कुछ करने की ठान ली, पर खुद का कुछ बिजनेस खड़ा करने के लिए उनके पास इतने पैसे नहीं थे। फिर भी उन्होंने हिम्मत की और साल 2012 में beauty e commerce ventures private limited Nykaa dot com की शुरुआत की। उन्होंने सारी मुश्किलों के बावजूद भी ब्यूटी एंड वेलनेस एरिया में अपनी पहचान बनाने की सोची, जिसमें पहले से ही लोकल एंड इंटरनेशनल ब्रांड्स अपने प्रोडक्ट्स बेच रहे थे। उनका मानना था कि फैशन इंडिया में एक उभरता हुआ मार्केट है और वो इसमें कुछ नया कर दिखाने के लिए बहुत एक्साइटेड थी। ब्रांड नेम नायका संस्कृत के एक वर्ड नायका से लिया गया है, जिसका मतलब है वन इन द स्पॉटलाइट, मतलब एक जगह पर। नायका का टैगलाइन है योर ब्यूटी आवर पैशन। शुरुआत में फाल्गुनी ने यूटीवी के मालिक रोनी स्क्रूवाला और पीवीआर के मालिक अजय बिजली से मदद ली। इसके बाद मार्च 2020 में नायका ने स्ट्रीट व्यू कैपिटल से 100 करोड़ की फंड रेजिंग की। अक्टूबर 2020 में Bollywood actress Alia Bhatt and Katrina Kaif ने एज ए सेकेंडरी फंडिंग इसमें इन्वेस्टमेंट किया। फाल्गुनी नायर ने दिन रात एक करके जमकर मेहनत की और आज के समय में Nykaa dot com beauty and wellness क्षेत्र में जाना माना ब्रांड बन चुका है। आज नायका डॉट कॉम पर नेशनल एंड इंटरनेशनल ब्रांड के 7 लाख से ज़्यादा प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। इतना ही नहीं, आज के समय में देश में 34 सिटीज़ में नायका के 70 स्टोर्स खुल चुके हैं। फोर्ब्स की जानकारी के हिसाब से नायका डॉट कॉम की वेबसाइट और ऐप पर हर महीने लगभग 60 मिलियन से ज़्यादा लोग विजिट करते हैं। करेंटली नायका के brand ambassador Bollywood actress Janhvi Kapoor है। 2017 में बिजनेस टुडे ने नायका डॉट कॉम के सीईओ फाल्गुनी नायर को देश की सबसे शक्तिशाली महिलाओं में से एक का टाइटल दिया था। 2017 में ही फाल्गुनी नायर ने इकोनॉमिक टाइम्स स्टार्टअप अवार्ड्स 2017 में वुमेन अहेड की पुरस्कार भी जीता। अभी नायका का करंट इवैल्यूएशन 1.8 बिलियन डॉलर है और नायका 2022 तक में नायका की आईपीओ लॉन्च करने की अपनी प्लानिंग बना रही है। और अब उनका नाम फोर्ब्स की लिस्ट में India second richest self made women के तौर पे होने जा रहा है, जो कि इंडिया के लिए एक गौरवशाली मोमेंट होगा और इंडिया की तमाम लड़कियों और औरत को कुछ अलग करने के इंस्पिरेशन मिलेगी। Think big but start small, बड़ा सोचो बट स्टार्ट छोटे से करो, ये कहना है नायका के सीईओ फाल्गुनी नायर का। आपको ये स्टोरी कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। इसी तरह।
Okay, So this was the story of Nykaa. तो अगर आप देखते हो नायका में initially this company started as a private company, कुछ प्राइवेट फंडिंग ली गई, but slowly and gradually we came up for an IPO. But IPO में आने के पहले इस कंपनी ने अपने आप को पहले प्राइवेट टू पब्लिक कन्वर्ट कराया, प्राइवेट टू पब्लिक कन्वर्ट कराया। और अगर हम करंट इन्वेस्टर्स देखते हैं इस कंपनी के, तो करंट इन्वेस्टर्स में of course, uh, Falguni and her husband hold majority of the shares of the company, but along with them there are other people who have also invested in the company. और बहुत सारे लोग जो है, आम जनता, आपके और मेरे जैसे लोग जो है, वो लोगों ने इस कंपनी के खरीदे हुए हैं शेयर्स। फाल्गुनी नायर जो है ऑफ कोर्स इस कंपनी की प्रमोटर तो है ही, क्योंकि उन्हीं को इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट करने का आइडिया आया, but along with that she is also one of the directors and she is also one of the major shareholders of this particular company. कौन प्रमोटर होता है, कौन शेयर होल्डर होता है और कौन डायरेक्टर होता है, ये सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं अब। बट सबसे पहले इनको समझना तो सेकेंडरी है, पहले ये समझ ले what do you mean by a company, क्योंकि इसी कंपनी शब्द से एसोसिएटेड ये सारे शब्द है, promoter, director, share holder, member, company, private, public. Company क्या होती है? देखो, जैसे मैं आपको सवाल पूछती हूँ, मोबाइल फोन क्या होता है? तो मोबाइल फोन क्या होता है इसको समझाना बहुत डिफिकल्ट होता है। I will say define a mobile phone, एक सेंटेंस में डिफाइन करो कि मोबाइल फोन क्या होता है, तो डिफाइन करना इज रियली डिफिकल्ट। बट हाँ, आप मुझे ये जरूर कह सकते हो, हाँ मैम मोबाइल फोन वो गैजेट है जिससे आप किसी से बात कर सकते हो या किसी का कॉल रिसीव कर सकते हो, किसी को कॉल कर सकते हो, किसी को मैसेज भेज सकते हो, किसी का मैसेज जो है वो पढ़ सकते हो। उतना ही नहीं मैम, आप यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हो, आप कुछ एजुकेशनल एप्लीकेशन के द्वारा लेक्चर्स देख सकते हो, आप मेल्स भेज सकते हो, रिसीव कर सकते हो। मैम अगर आपको फिजिकल वॉलेट कैरी करने में डिफिकल्ट हो रहा है तो आप e wallet by way of Google Pay या पेटीएम भी डाउनलोड करके मोबाइल को इस्तेमाल कर सकते हो टू मेक पेमेंट और रिसीव पेमेंट्स। अरे हाँ है ना, अगर आप बोर हो रहे हो, आप अपने आप को एंटरटेन करना चाहते हो, there is a lot of social media, Instagram है, फेसबुक है, uh, you know बहुत सारे applications like, uh, we have, uh, Netflix, Disney Hotstar. तो ये सारे फीचर्स जिस गैजेट में होते हैं उस गैजेट को हम कहते हैं अ मोबाइल फोन। वैसे ही अगर कोई मुझसे पूछे या law मेकर से पूछे कि बताओ कंपनी क्या होती है, तो law मेकर के लिए भी बहुत डिफिकल्ट हो जाता है कंपनी को एक सेंटेंस में डिफाइन करना। और एग्जैक्टली वही हुआ जब हम कंपनीज एक्ट 2013 देखते हैं और इसी कंपनीज एक्ट 2013 में हम कंपनी ये शब्द की डेफिनेशन देखते हैं, तो कंपनीज एक्ट कहती है कंपनी मीन्स अ कंपनी। इसे मोबाइल मतलब क्या मैम? मोबाइल मतलब मोबाइल, ऐसा मत पूछो, मोबाइल मतलब मोबाइल मैम। वैसे ही law मेकर के सामने भी वही सिचुएशन आ गई। law मेकर ने कह दिया कंपनी मतलब क्या? कंपनी मींस कंपनी मैम। मतलब क्या पूछ रहे हो कंपनी मतलब क्या? कंपनी मतलब कंपनी, इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कह सकते। तो अब अगर आपको समझना है कि कंपनी मतलब क्या, आपको पहले ये समझना होगा कि कंपनी के फीचर्स क्या होते हैं, और ये सारे फीचर्स जो ऑर्गेनाइजेशन में होंगे उसी ऑर्गेनाइजेशन को हम कहेंगे as a company form of organisation. तो ऐसे करके अब मैं आपको सिखाना चाहती हूँ सारे फीचर्स, और फिर फीचर्स के बाद we will again come down to the definition in detail. सबसे पहला feature company form of organisation का है, that is transferability of shares. Company form of organisation के जो शेयर्स होते हैं वो ट्रांसफरेबल होते हैं। कैसे होते हैं? ट्रांसफरेबल। देखो, आपने कंपनी के नाम सुना है फ्लिपकार्ट प्राइवेट लिमिटेड, सुना है या नहीं? Flipkart private limited was incorporated only with two people, Sachin Bansal and Binny Bansal. कल मैं क्लासिफिकेशन कराने वाली हूँ प्राइवेट और पब्लिक का, तब मैं फ्लिपकार्ट के केस के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ। तो earlier, yes, earlier my dear friends, earlier जब कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी तब दो ही लोग इस कंपनी के शेयर्स होल्ड करते थे, सचिन बंसल एंड बिन्नी बंसल, सिर्फ दो शेयर होल्डर्स थे, और वही दो डायरेक्टर्स भी थे और वही दो इस कंपनी के प्रमोटर्स भी हैं जिनको आइडिया आया था ऐसा कुछ ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म बनाने का। बट आज अगर मैं करंट होल्डिंग देखती हूँ फ्लिपकार्ट प्राइवेट लिमिटेड की, my dear friends, current holding of Flipkart private limited में आज के जमाने में तो पहली बात तो सचिन बंसल शेयर्स होल्ड ही नहीं कर रहे।
वॉलमार्ट ही फ्लिपकार्ट के 72% शेयर्स होल्ड कर रहा है। आप अगर देख रहे हो बिन्नी बंसल, आपको दिख रहा है ये बिन्नी बंसल, बिन्नी बंसल ओनली होल्ड्स 2.4। कहां पहले 50% था और आज क्या हो गया? मतलब क्या इन्होंने अपने शेयर्स किसी और को ट्रांसफर किए हैं? क्या कंपनीज के शेयर्स ट्रांसफर किए जा सकते हैं? और ये एग्जाम्पल मैंने जानबूझ के आपको दिया because this company is a private company. Public company के बारे में तो सब लोग जानते हैं कि पब्लिक कंपनी के shares are freely transferable, but my dear friends, private company के भी शेयर्स ट्रांसफरेबल होते हैं। कितना इजी होता है शेयर्स को ट्रांसफर करना, उतना इजी पार्टनरशिप में नहीं होता है। पार्टनरशिप में आप सोचो दो ही मेंबर्स है, दो ही पार्टनर्स है, एक बंदा अगर शेयर्स बेचेगा तो एक अकेला बंदा पार्टनरशिप थोड़ी ना कंटिन्यू कर पाएगा, हाँ है ना? बट ऐसा कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में नहीं होता है। सबसे बड़ा feature of a company form of organization is transferability of shares. Of course yes, अगर आपकी पब्लिक कंपनी है तो तो shares are freely transferable, but private company के शेयर्स भी ट्रांसफरेबल होते हैं, but of course there are certain restrictions. आप खुद आपके आंखों के सामने देख लीजिए, सचिन बंसल यहां पे लिस्ट में है ही नहीं, उनके सारे शेयर्स किसी और ने ले लिए। और बिन्नी बंसल के भी जहां 50% इनिशियली शेयर्स थे, अब वो रिड्यूस होते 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 हो गया है टू 2.4%। In a company form of organization, there is transferability of shares. There is what? Come on, tell me. Transferability of shares. Second, ownership is separated from the management. जो कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है उसमें ओनर्स होते हैं हमारे मेंबर्स, और मैनेजमेंट का अधिकार दिया गया है to the directors. These directors participate into the day-to-day activities. These directors participate into the day-to-day activities. और शेयर होल्डर पैसा देंगे, साल भर डायरेक्टर्स इस पैसे को इस्तेमाल करके बिजनेस करेंगे, और साल भर बिजनेस करने के बाद जो भी प्रॉफिट होता है वो दिया जाएगा to the members in the form of dividend, in the form of dividend. तो ओनर्स अलग, मैनेजर्स अलग। ओनर्स कौन होते हैं? कंपनी के मेंबर्स। और मैनेजर्स कौन होते हैं? कंपनी के डायरेक्टर्स, कंपनी के डायरेक्टर्स। यस और नो गाइस?
Then company form of organisation का होता है परपेचुअल सक्सेशन। क्या होता है बोलो तो? Perpetual succession. Perpetual succession का क्या मतलब होता है? परपेचुअल मतलब होता है कंटिन्यूअस, सक्सेशन का मतलब होता है एग्जिस्टेंस। परपेचुअल का मतलब होता है कंटिन्यूअस और सक्सेशन का मतलब होता है existence. Company form of organisation का होता है परपेचुअल सक्सेशन, मतलब मेंबर्स आए मेंबर्स जाएँगे, बट कंपनी जैसी है वैसी की वैसी ही रहेगी। इनफैक्ट जन्मों जन्मों तक, युगों युगों तक कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का एग्जिस्टेंस वैसा ही रहता है जैसा था। देखो कुछ समय पहले ही आपने देखा था that in India we lost one of the most famous CA, Mister Rakesh Jhunjhunwala. He had few years back incorporated an airline company. Yes, very good. आप लोग कितने होशियार हो यार। अकासा एयर, एक काम करती हूँ, उसका विकी लिंक खोलती हूँ। अगर आप इस एयरलाइन के बारे में सर्च करोगे, one of the investors of Akasa Air is Mister Rakesh Jhunjhunwala. आज वो नहीं है, बट क्या आज कंपनी है? है या नहीं है? मतलब मेंबर्स आएँगे, मेंबर्स जाएँगे, बट कंपनी जैसी है वैसी की वैसी ही रहेगी। उससे इन लोगों का कोई भी लेना देना नहीं है। यस और नो गाइस? ये देखो, ये सेंटेंस देखो। In July 2021, the Indian billionaire trader, I also call him, मतलब मैं तो उनके नाम के आगे वो प्रीफिक्स लगाती हूँ, CA Rakesh Jhunjhunwala, because that's a proud moment for every chartered accountant. He had invested $35 million in this company and he got a stake of how much? 40% in the company. मतलब क्या वो 40% होल्डिंग रख रहे हैं इस कंपनी में? आज वो नहीं रहे, बट आज क्या कंपनी है? मतलब मेंबर्स आएँगे, मेंबर्स जाएँगे, बट कंपनी जैसी है क्या वैसी की वैसी रहेगी? वो चले गए and in fact he had 40% stake. क्या उससे हमने कंपनी को भी डिसॉल्व कर लिया?
बोलो ना, ये कंपनी अभी भी है या नहीं है? आकाशा एयर अभी भी है या नहीं है? है। मतलब उनके रहने से या ना रहने से इस कंपनी का डिसोल्यूशन अफेक्ट नहीं हुआ है। इसी को कहते हैं perpetual succession. Of course yes, उनके शेयर्स जो है उनके लीगल हेयर्स को चले गए और वो कंपनी के मेंबर बन गए, वो अलग बात है, बट उनकी डेथ से कंपनी के स्टेटस को कोई भी फर्क नहीं पड़ा है। कंपनी का होता है परपेचुअल सक्सेशन। देखो पहला पॉइंट है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स, दूसरा पॉइंट है ownership is separated from the management, तीसरा फीचर जो होता है that is perpetual succession. Then common seal. Company आप बताओ आर्टिफिशियल पर्सन है या फिक्टिशियस है या नेचुरल है? आर्टिफिशियल ना, फिक्टिशियस नहीं। फिक्टिशियस मतलब समथिंग दैट इज इमेजिनरी, काल्पनिक। Company is an artificial person, but it has a separate status and it has powers to enter into contracts. अपने नाम पे कंपनी कॉन्ट्रैक्ट एंटर कर सकती है, अपने नाम पे एसेट्स बाय कर सकती है, अपने नाम पे लायबिलिटीज इनकर कर सकती है। It can be sued and it can sue in its own name. It's an artificial person. अगर वो खुद के नाम पे कॉन्ट्रैक्ट एंटर कर सकती है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने के लिए कंसेंट के लिए क्या हमें साइन करना जरूरी है? बट दिक्कत ये आ जाती है, कंपनी तो है आर्टिफिशियल पर्सन, उसके तो आपके और मेरे जैसे हाथ या पैर है नहीं कि अंगूठा लगा दिया या साइन कर लिया। तो अब इसी चीज के लिए हमने कहा है that if a company wishes to, it can have a common seal. It can have a common seal. And this common seal, it's not mandatory, हाँ, it is optional. क्योंकि फाइनली कॉमन सील अफिक्स करने वाले बंदे कौन है? डायरेक्टर्स ही तो है। तो या तो आप कॉमन सील अफिक्स करो या तो दो डायरेक्टर्स साइन कर लो, या तो one director with a company secretary can sign the document and it will be considered as if the company has signed that document. See, this picture that you can see over here is nothing but it is a common seal. This is a common seal. See this.
This is a common seal. और आप पेपर को यहाँ पे अंदर डालते हो and then you just press this, तो एक इंप्रेशन आ जाता है। स्टैम्प नहीं है, स्टैम्प, स्टैम्प तो इंक वाला होता है। मैं स्टैम्प की बात नहीं कर रही हूं, मैं किसकी बात कर रही हूँ? Common seal. स्कूल में बचपन में हम लोग वो फाइव रुपी का कॉइन लेते थे, पेपर रखते थे और पेंसिल से ऐसे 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 करते थे। किया है किसी ने बचपन में वो? हाँ ठीक है। तो वो इंप्रेशन कैसा आ जाता था, वैसा ही इंप्रेशन यहाँ पे आता है। वहां पे हम लोग पेंसिल यूज करते हैं, यहाँ पे we are not using any ink nor pencil, nothing. It just acts as an impression on the paper. ऐसा कुछ दिखता है फिर वो। This is inkless, this is known as the common seal. क्या बोलते हैं बोलो तो? It's like the official signature of the company. जहां जहां ये लगा होगा माना जाएगा कंपनी ने इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए अपना कंसेंट दिया है। ओके, कंपनी क्या है, आर्टिफिशियल है या फिक्टिशियस है? Yes, very good. फिर कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का होता है शेयर कैपिटल। क्या होता है? धीरे थोड़ा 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 करके लोग पैसा डालते हैं और यही पैसा जो है बहुत बन जाता है। जैसे कि दस दस रुपए दस लाखों, दस लाख लोगों ने दिए, ये कितना बन गया? वन करोड़। वन करोड़। अब देखो वन करोड़ जो है मैंने अकेले ने नहीं दिया है या आपने अकेले ने नहीं दिया है। हो सकता है मैंने पचास हजार दिए, तो मैं कहूंगी वो एक करोड़ में से पचास हजार मेरा है। आप कहोगे वो एक करोड़ में से पांच लाख मेरा है। ये कहेंगे वो एक करोड़ में से दस लाख मेरा है। I share fifty thousand, he shares one lakh, he shares five lakhs, she shares ten lakh rupees. अब ऐसे ही करके थोड़ा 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 कैपिटल हम सब शेयर कर रहे हैं और इसी कैपिटल को कहते हैं एज द शेयर कैपिटल। इसी कैपिटल को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं वापस से बोलो तो? इसी कैपिटल को कहते हैं as the share capital because it is shared by everyone. और एक इंपॉर्टेंट फीचर, बहुत important feature in fact, is limited liability. कोई मुझे बता सकता है? हैंड रेस करके आपको जवाब देना है, ठीक है? हैंड रेस करके जो सही जवाब देगा उसको ये कैडबरी। सवाल तो पूछना दो। हाँ, तो लायबिलिटी किसकी लिमिटेड होती है, कंपनी की या मेंबर्स की? ऐसे मत करो यार, हैंड रेस करके बोलने बोला था ना मैंने आपको। अब सबके लिए तो आज नहीं लाइए, कल परसों मैं दूंगी, बट अभी ठीक है।
<laughs> बोलो, लायबिलिटी किसकी लिमिटेड होती है? It is the liability of the members that is limited. It's not the liability of the company that is limited. It is the liability of the, अच्छा चलो मैं आपको देती हूँ, आप मुझे बताओ कितने हद तक लायबिलिटी लिमिटेड होती है? इस सवाल का जवाब अभी उसने हैंड रेज किया है, उसको मौका देने दो, बोलो। नहीं तो कितना, अगर कंपनी है लिमिटेड बाय शेयर्स तो कितना? अरे बोलने दो उसको, बोलने दो। लायबिलिटी कितने हद तक लिमिटेड है आप बोलो बेटा। Very good, unpaid amount of share capital. खड़े रहो यहां से, मुझे बताओ अगर कंपनी लिमिटेड बाय मेमोरेंडम है, रेज your hand first. कौन रेज कर रहा है? अच्छा आप बताइए।
मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जो अमाउंट लिखा होगा उस
वेरी गुड। और, और एक मुझे सवाल चाहिए यहां से, आप खड़े रहना बेटा, खड़े रहो। अगर अनलिमिटेड कंपनी है, अनलिमिटेड कंपनी, तो मेंबर्स की लायबिलिटी बताओ। इसने हैंड रेज किया सबसे पहले।
Value which is uh, short uh, from assets and liabilities.
Okay, the shortfall of the assets to repay the liabilities. क्या नाम है बेटा आपका?
Kashish, Hyderabad.
कशिश। कहां से हो आप? कशिश के लिए जोरदार तालियां, हैदराबाद से। आ जाइए बेटा ऊपर। आपका नाम क्या है बेटा? सॉरी, हिमांशु कुमार। कहां से हो आप? पटना से, बिहार। प्लीज हिमांशु कुमार के लिए जोरदार तालियां। आ जाइए स्टेज पे। और आपका नाम बेटा?
Satakshi Kesharwani,
Satakshi. कहां से हो आप बेटा?
Sagar MP.
MP से, मध्य प्रदेश से। क्या बात है, आ जाइए मध्य प्रदेश। जोरदार तालियां इन सब लोगों के लिए यार, कम ऑन, वेरी गुड। और, और एक दो सवाल मैं पूछने वाली हूं, आप बैठ सकते हो। Thank you. Satakshi जी आ जाइए। So it is the liability of the members that is limited. Most welcome. Company की लायबिलिटी लिमिटेड नहीं होती है, मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है, और वो भी डिपेंड करता है upon what type of company you are. अगर आपकी कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो लायबिलिटी लिमिटेड होती है up to the extent of unpaid share capital. अगर आपकी कंपनी है लिमिटेड बाय गारंटी तो लायबिलिटी लिमिटेड होती है up to the extent of guaranteed amount जो लिखा होता है in the memorandum of association. और अगर आपकी अनलिमिटेड कंपनी है तो इस कंपनी में वैसे तो हम कहते हैं liability of the members is unlimited, but this liability arises only during the winding up and it will arise if the assets are falling short to repay the liabilities.
इसके बारे में हम लोग चर्चा में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं when I will teach you the types of companies. But यहाँ पे हम फीचर्स देख रहे हैं। फीचर्स में what is important is to understand that the liability is limited. और, और एक और आखिरी important feature is separate legal identity. Company अलग, मेंबर्स अलग, कंपनी अलग, डायरेक्टर्स अलग, सबका अलग-अलग स्टेटस होता है in the eyes of law. सबका अलग-अलग स्टेटस होता है। पार्टनरशिप में ऐसा नहीं था, पार्टनर्स मतलब ही फर्म और फर्म मतलब ही पार्टनर्स, बट यहां पे ऐसा नहीं होता है। कंपनी अलग, मेंबर्स अलग, कंपनी अलग, डायरेक्टर्स अलग। हाँ, इनफैक्ट आप लोगों ने कुछ केसेस भी देखे होंगे। क्या आप लोगों ने देखा है Salomon versus Salomon and company limited case? हाँ है ना? यहां पे क्या हुआ था? Mister Salomon, I will just revise it. Have you all done this in foundation? So this is just a revision, okay? Nothing new has been taught till now. Salomon was carrying on the business of manufacturing boots as a sole proprietor, as a sole proprietor. But now what he did is, he incorporated a public company. He incorporated a public company. And he sold his sole proprietorship to the public company. अच्छा, public company को incorporate करने के लिए कितने लोग लगते हैं? Minimum members 7 और minimum directors 3. अब वो अकेले थे, वो अकेले तो क्या पब्लिक कंपनी इंकॉर्पोरेट कर सकते हैं? नहीं। तो उन्होंने क्या किया, वो along with his wife, he had a daughter and he has 4 sons. 7 members हो गए। फैमिली का पूरा उपयोग किया <laughs> और ऐसे करके he incorporated a public company. Of course, yes, he along with 2 sons also became the directors of the company. कैसा हो सकता है एक ही बंदा मेंबर भी है, एक ही बंदा डायरेक्टर भी है? अरे फाल्गुनी को देख लीजिए आप, she was and she is the promoter of Nykaa, is also one of the shareholders and is also one of the directors. ऐसे करके इन्होंने पब्लिक कंपनी तो इनकॉर्पोरेट कर ली। कंपनी को बट और पैसे चाहिए थे, और, और इसीलिए कंपनी ने क्या किया, डिबेंचर्स इशू किए। किसने इशू किए डिबेंचर्स? कंपनी ने। किसने इशू किए डिबेंचर्स?
और ये सारे के सारे डिबेंचर्स ना सैलोमन ने खुद ने खरीद लिए। So basically now Salomon also became the debenture holder, मतलब creditor of the company. He also became the creditor of the company. Yes or no guys? अब देखो, एक इंसान है मल्टीपल रोल प्ले कर रहा है। अरे आप लोग भी तो कितने सारे मल्टीपल रोल प्ले कर रहे हो। You are somebody's daughter, somebody's sister, somebody's friend, somebody's student. Yes or no guys? So even you all are playing multiple roles. वैसे यहाँ पे सैलमन भी जो है मल्टीपल रोल्स प्ले कर रहे थे, डायरेक्टर भी थे, शेयर होल्डर भी थे, और अब क्या बन गए हैं? डिबेंचर होल्डर भी बन गए हैं। क्या बन गए? डिबेंचर होल्डर भी बन गए हैं। And these debentures were secured debentures. In debentures का वर्थ था कुछ 10,000 pounds. It's a British case law and that is why the figures are in pounds. But unfortunately, कुछ समय बाद the company went into winding up because it was declared insolvent by the court of law. ये हमारे सैलमन जी रो रहे बेचारे, देखो आंखों में आंसू गिर रहे हैं, देखो देखो अच्छे से गौर से देखो, रो रहे हैं उन्होंने कि उनकी इनकॉर्पोरेटेड कंपनी अब इंसॉल्वेंट डिक्लेयर की गई। इंसॉल्वेंट मतलब एसेट्स हो गई है कम और लायबिलिटीज हो गई है। और जैसे ही कंपनी इंसॉल्वेंट डिक्लेयर होती है ना, अ लिक्विडेटर इज अपॉइंटेड, और यही लिक्विडेटर एसेट्स बेच के लायबिलिटीज को रीपे करता है। अब सैलमन के हाथ में कुछ नहीं है। लिक्विडेटर ने जब एसेट्स और लायबिलिटीज का पता किया तो ये कुछ पोजीशन नजर आई, सारी की सारी एसेट्स मिला के 6050 पाउंड्स, और लायबिलिटीज में से दो कैटेगरी थी, एक सिक्योर्ड डिबेंचर 10,000 पाउंड्स और अनसिक्योर्ड क्रेडिटर 8,000 पाउंड्स। ये लिक्विडेटर ने क्या किया, एसेट्स दे दी to the unsecured creditors, to the unsecured creditor. ये सारे हमारे अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं। इन्होंने लिक्विडेटर से पैसा मांग लिया, कहा सैलमन को मत दो पैसा, बड़ा ही चालाक बंदा है, खुद अपने बीवी बच्चों के साथ कंपनी इनकॉर्पोरेट कर लिया, हमसे पैसा ले लिया, और अब जब वाइंड अप हो रहा है बोल रहा है पैसे दो पैसे दो। इसको पैसा देना नहीं है, हमको पैसा देना है। ऐसा कौन कह रहा है? अनसिक्योर्ड क्रेडिटर ऐसा कह रहे हैं। कौन कह रहे हैं? अनसिक्योर्ड क्रेडिटर ऐसा कह रहे हैं।
तो दे दिया इस लिक्विडेटर ने भी अनसिक्योर्ड क्रेडिटर को, और जैसे ही अनसिक्योर्ड क्रेडिटर को ये पैसा गया, बाकी के लोगों ने, मतलब ये सैलमन आ गए, मिस्टर सैलमन, और कहा नो नो जज साहब देखो मेरे साथ गलत हो रहा है। ऐसे करके सैलमन ने केस फाइल किया और कहा मेरे साथ गलत हो रहा है, ये पैसा अनसिक्योर्ड क्रेडिटर को नहीं बट मुझे मिलना चाहिए क्योंकि I am the secured creditor. हे जज साहब मैं अलग, कंपनी अलग, ये जो पैसा मुझे मिलना चाहिए ये मुझे मिलना चाहिए as an unsecure, sorry, as a secured creditor. I was just checking your concentration. As a secured creditor. अरे एज अ शेयर होल्डर तो मैंने भी सब खोया है, एज अ शेयर होल्डर मैंने भी सब कुछ खोया है। ये जो पैसे मैं डिमांड कर रहा हूं वो एज अ शेयर होल्डर नहीं बल्कि डिमांड कर रहा हूं as a secured creditor, as the debenture holder of the company. आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, किसको पैसा मिलना चाहिए, सैलमन को या बाकी के अनसिक्योर्ड क्रेडिटर को? और वही डिसीजन हुआ और कहा गया कि कंपनी अलग और मेंबर्स अलग, कंपनी अलग और सैलमन अलग है, अलग है, अलग है from the company that he has created. और ये जो पैसा हम सैलमन को दे रहे हैं वो एज अ शेयर होल्डर नहीं दे रहे, as a secured debenture holder दे रहे हैं। तो मैं चाहती हूं आप लोग सब एक आवाज में ये decision of the court read करें। कम ऑन टुगेदर नाउ, चलो। The court held that fulfilling all the legal requirements. Very good. So basically यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे हमने कहा है सैलोमन अलग है from the company that he has incorporated. Yes or no guys? So yes, this was there in foundation. It's just a revision because I'm teaching you all the features. दूसरा और एक केस लॉ आपने देखा होगा, Lee versus Lee Air Farming Limited. देखा है ये केस लॉ? ओके, जिन्होंने नहीं देखा है, this is specially for you all. देखो यहाँ पे क्या हुआ है, कंपनी का नाम है, अरे, सॉरी, केस लॉ का नाम है Lee versus Lee Air Farming Limited. Okay, it was an air farming company. Air farming मतलब क्या, मॉडर्न टेक्निक से हम लोग फार्मिंग कर रहे थे। जैसे कि आपको वो पिक्चर में नजर आ रहा है, हम लोग चार्टर्ड प्लेन्स के तहत फार्म्स पे फर्टिलाइजर्स डाल रहे हैं। हम लोग इंडिया में ट्रेडिशनल मेथड से फर्टिलाइजर्स डालते हैं, यहाँ पे we are using modern techniques of farming. Air farming उसको कहते हैं। Air farming because we are using the aeroplane to sprinkle the fertilizers on the crops. So Lee and his friends incorporated a company in the name of Lee Air Farming, in the name of Lee Air Farming. और इसी कंपनी में क्या हुआ था, ये ली जो है also was a qualified pilot and that is why he was playing three roles. One as a shareholder, he was also one of the directors, and he was also a qualified pilot, and he was piloting for the company. He was piloting for the company. Okay. Unfortunately, one day, Mr. Lee died while piloting the company's aircraft. शांत हो गए Mr. Lee. Now there is an act, Workmen's Compensation Act. तो उनकी जो वाइफ थी, Mrs Lee, she claimed the compensation because his, मतलब her husband died while piloting for the company's aircraft. और इसलिए उन्होंने क्या डिमांड किया? कॉम्पेंसेशन, वर्कमैन कॉम्पेंसेशन। तो काम करते करते अगर कोई एम्प्लॉय शांत हो जाता है तो उसको ये कॉम्पेंसेशन मिलता है under the workmen's compensation act. कुछ आई क्या बात समझ में? हाँ या ना? So she demanded this compensation, company ने मना कर दिया। कंपनी ने, कंपनी ने कहा नो नो मिसेस ली, आपको कॉम्पेंसेशन नहीं मिलेगा, आपके पति तो ये कंपनी के मालिक है, वर्कमैन थोड़ी ना है। देखो, या तो आप एम्प्लॉयर हो सकते हो या तो आप एम्प्लॉई हो सकते हो, आप दोनों थोड़ी ना हो सकते हो। दोनों हो सकते हो क्या? अरे, हाँ कैसे बोल रहे हो, बताओ मुझे कैसे पॉसिबल है? या तो आप कोई बिजनेस को ओन करोगे, या, कैसे बताओ, बताओ। So if I am working तो बट हमारा, सुनो ना मेरी बात, अच्छा, मैं आपको दूसरा एग्जाम्पल देती हूँ, सुनो मेरी बात, मिसकंसेप्शन है, ठीक है, मैं और चर्चा करूंगी इसके बारे में, मुझे लगा आपको पता होगा। सपोज आपके पापा की किराना की दुकान है और आपके पापा किराना की दुकान में बैठते हैं, हो सकता है नहीं भरोसा आता है स्टाफ के ऊपर, तो बैठते हैं दुकान पे। तो जब पापा दुकान पे बैठते हैं ना, और वो काम भी कर लेते हैं पापा, ऐसा नहीं है सिर्फ मालिक की तरह बैठे हैं कुर्सी पे, काम भी कर रहे हैं, स्टाफ नहीं है, लंच पे गया है, पापा ही सामान दे रहे हैं, हिसाब किताब पापा ही देखते हैं, पैसे बैंक में पापा ही डिपॉजिट करते हैं, बट पापा ये जो काम कर रहे हैं ना, वो एज एन एम्प्लॉय नहीं कर रहे हैं, एज एन एम्प्लॉयर, मालिक की तरह काम कर रहे हैं। तो अगर से फॉर एग्जाम्पल सर और मैं काम कर रहे हैं, हम काम एम्प्लॉय की तरह नहीं कर रहे हैं, मालिक की तरह काम कर रहे हैं। मालिक बन जाना मतलब ऐसा नहीं होता कुर्सी पे बैठ के आराम करना, खड़े खड़े देखो कितना काम कर रहे हैं हम लोग, चार चार लेक्चर्स दिन में ले रहे हैं वही एनर्जी के साथ। तो ऐसा जरूरी नहीं होता आप मालिक हो मतलब आप कुर्सी पे बैठे हो। You can also work, but now you are working as an owner. Either you work for yourself and fulfill your dreams, or you work for somebody else to fulfill their dreams. कुछ समझ में आया? गुड, समझदार को इशारा काफी है। तो अब देखो काम तो करना ही है भाई। तो यहां पे या तो आप एम्प्लॉयर होते हो या तो आप एम्प्लॉय होते हो, आप दोनों नहीं हो सकते हो। ये जो कंपनी है वो कह रही है मिसेस ली को, मिसेस ली को। अब मैं यहां पे कंपनी की बात कर रही हूं, वहां पे मैंने जो पापा का एग्जाम्पल दिया था वो था सोल प्रोप्राइटरशिप का, जहां पे पापा मालिक है और वो मालिक की तरह काम कर रहे हैं। यहां पे मिसेस ली को कह दिया नो नो, आपको नहीं मिलेगा कॉम्पेंसेशन, आपके पति तो कंपनी के मालिक है, ओनर है, शेयर होल्डर है ना वो। कंपनी के शेयर होल्डर कौन होते हैं? कंपनी के ओनर्स। तो अगर आपके पति कंपनी के ओनर है मतलब वो एम्प्लॉयर है, और अगर वो काम कर भी रहे थे, मालिक की तरह काम कर रहे थे, एम्प्लॉय की तरह काम नहीं कर रहे थे, वर्कमैन की तरह काम नहीं कर रहे थे। और अगर वो वर्कमैन की तरह काम नहीं कर रहे थे ना, वर्कमैन कॉम्पेंसेशन एक्ट ही अट्रैक्ट नहीं होता है और उनको ये कॉम्पेंसेशन नहीं मिलना चाहिए। ऐसा किसका स्टैंड है? कंपनी का। अब मैं आपके पास आई हूं, सपोज आप लोग सब जज हो, मैं आपके पास आई हूं, एक है मिसेस ली जो कह रही है जज साहब मुझे मिलना चाहिए compensation, my husband died while piloting for the company's aircraft. एक साइड पे है मिसेस ली, और एक साइड पे है कंपनी। कंपनी कह रही है नो नो जज साहब, मिसेस ली को कॉम्पेंसेशन नहीं मिलना चाहिए। उनके पति अगर काम कर भी रहे थे, एज अ मालिक काम कर रहे थे, इसलिए वर्कमैन कॉम्पेंसेशन एक्ट मालिक के लिए नहीं होती है, एम्प्लॉइज के लिए होती है। उनको कॉम्पेंसेशन नहीं मिलना चाहिए। दोनों आपके आंखों के सामने खड़े हैं, आप जज हो। अब आप मुझे बताओ, any one of you please raise your hand and then give the answer. इस क्लासरूम में दूसरा माइक है क्या? देखो तो शुरू है क्या? Somebody please raise your hand and give me the answer. आप अगर जज हो, बताओ मुझे, आप अगर जज हो तो आप किसके फेवर में डिसीजन लेते हैं और क्यों लेते हैं? सबसे पहले इस बच्चे ने हैंड रेज किया है, माइक ले लो ताकि वर्चुअल बच्चे भी सुन पाए। And virtual students even you all have to answer. Once we shift to the application I will be sharing my number, तब मैं आपके वॉइस आंसर्स से आपको भी इन्वॉल्व करूंगी। Right now the lectures are on YouTube, इसलिए वो पॉसिबल नहीं है। बोलो बेटा।
मैम वर्कम वर्कमैन कंपनसेशन फंड उनको नहीं मिलना चाहिए क्योंकि अ, वो एज एन ओनर काम कर रहे थे।
Okay, so you are in favour of the company.
Company.
Okay, next इसने एक्चुअली हैंड रेज किया था, इसलिए मैं इसको दूंगी चांस।
मैम मिलना चाहिए।
मिलना चाहिए। क्यों बोलो, क्यों?
मैम क्योंकि सेपरेट लीगल एंटिटी है।
कौन सेपरेट है किससे?
मैम कंपनी अलग है, उसके डायरेक्टर अलग है, कंपनी के मेंबर्स अलग है।
ओके,
हाँ तो मैम वो उस टाइम पे एम्प्लॉय की तरह काम कर रहे थे।
हाँ, employee for whom?
Ma'am for the company.
Very good, please clap hands for him. And यही जवाब है सही। क्या नाम है बेटा आपका?
Ma'am Sahil, Sahil.
sorry, Sahil. कहां से हो आप?
Ma'am Jaipur.
Jaipur से, राजस्थान। क्या बात है यार, आज एमपी, राजस्थान, बिहार सब जगह से है। Very good. Yes, so see, let me tell you what has happened over here. What he said was एकदम करेक्ट। यहां पे सुनो मेरी बात, अगर इन्होंने काम किया भी है, ली ने ये काम किया गया है on behalf of the company, जरूर वो शेयर होल्डर है और वो कंपनी के मालिक है as an share holder, but share holder is a different person as compared to the company. Company अलग है और शेयर होल्डर अलग है, दो अलग अलग रोल्स है। समझ में आया क्या बेटा? It is okay even if your answer is wrong, you need not worry. आपने यहाँ पे जवाब दिया है वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। मैं चाहती हूँ आप लोग सब एक बार इसके लिए तालियां बजा दें यार, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारे क्लास के सामने खड़े होके जवाब देना in itself takes a lot of courage and confidence. और आज इसने यहाँ पे गलती की है, वो सुधर गया है। यही गलती अगर वो तीन घंटे के एग्जामिनेशन में करता ना, उसको छह महीने लग जाते।
नहीं आई बात समझ में? तो बहुत इंपॉर्टेंट है जवाब देना। आपका जवाब चाहे सही हो या गलत हो, उससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। You all are involved in the discussion, that is more than important. क्योंकि यहाँ पे गलती कर दी ना चलेगा, मैं कोई आपको मारूँगी नहीं या चिल्लाऊँगी नहीं या आपके ऊपर कुछ इंप्रेशन मेरा नहीं बनेगा। I will just be more than happy that at least you have the courage and confidence to stand up and give the answer in front of the whole class. वही अपने आप में एक बड़ी जीत है। और यहाँ पे गलती कर ली चलेगा, एग्जामिनेशन में गलती करना हम अफोर्ड नहीं कर सकते। समय का समय तो जाएगा, plus opportunity cost of 3 lakh rupees. At least 50,000 की सैलरी होगी ca बनने के बाद। 6 महीने से अगर आप लेट ca बनोगे मतलब 3 लाख, 3 लाख में ये बाइक खरीद सकता था जिसको कब से उसको खरीदने का सपना था, ऐसा मैं अज्यूम कर रही हूँ, ओके, बट जो भी है, या से आईफोन और I watch खरीदना था इसको जो कब से इसका सपना था, वो चूर चूर हो जाता अगर वो आज जवाब नहीं देता तो। बट उसने जवाब दिया है, सही किया है उसने। और ये बिल्कुल मत सोचना कि अगर मैं गलत जवाब दूँगा या दूँगी तो बाजू वाला क्या सोचेगा। बाजू वाला भी वही सोच रहा है कि आप क्या सोच रहे हो। <laughs> तो हमें उसके बारे में नहीं सोचना है, हमें अपने बारे में सोचना है, क्योंकि फाइनली डिग्री हमें मिलने वाली है, सपने हमारे हैं और आंसर्स भी हमारे हैं। So please don't feel shy to give the answers, it's completely okay whether the answer is correct और रॉन्ग। अच्छा है तो फिर तो अच्छी बात है, क्या बात है, और अगर अच्छा ना भी है या गलत भी है तो भी it is okay, at least you tried. और कुछ नहीं तो पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स आपकी डेवलप हो जाएगी जो चाहिए आज के जमाने में। ca तो हर कोई बनने वाला है, बट किसी की 50,000 की सैलरी होगी तो किसी की 2 लाख की होगी तो किसी की 5 लाख की होगी। ca की एग्जाम तो वही सभी ने क्लियर की है। Differential factor is how you are presenting yourself. So these things really play an important role. As a ca student, मैं आपको सच बात आज बताना चाहती हूँ, as a ca student when I was of your age, I became a member of the Vikasa committee. Vikasa committee होती है ना स्टूडेंट्स की, कुछ पता है या वो भी नहीं पता आपको? इंस्टीट्यूट जो होता है ना उसके 5 विंग्स होते हैं, central, western, eastern, northern and southern. तो वेस्टर्न क्योंकि अपन हम महाराष्ट्र से हैं, पुणे से हैं, so we are belonging to the western committee जिसका नाम है विकासा। मैं विकासा की स्टूडेंट कमिटी की हेड थी, ओके, और बहुत सालों बाद हमने फर्स्ट टाइम पुणे में 2009 में नेशनल कन्वेंशन लाया था, and we had 1000 students who participated in the national convention. और उसकी हेड थी मैं, कमिटी मेंबर की हेड थी मैं। कल्चरल प्रोग्राम मैंने होस्ट किए, टेक्निकल प्रोग्राम्स मैंने होस्ट किए, and that was the first time as a ca student कि मैंने माइक को पकड़ा था। एंड बिलीव मी, मतलब भगवान कसम, उस दिन जो मैंने माइक पकड़ा, आज तक मैंने माइक को छोड़ा नहीं है।
So that was the event which, which actually turned my life. नहीं तो पहले मैं आप लोगों जैसी ऐसे एकदम शाय सी बंदी थी, आती थी चुपचाप इज्जत में क्लास में बैठती थी, सुनती थी, निकल जाती थी, किसी से कुछ लेना देना नहीं, मतलब मुझसे ज्यादा इंट्रोवर्ट पर्सन और कोई नहीं हो सकता है, ऐसी व्यक्ति थी मैं। मतलब अभी भी हूं मैं, I really feel shy to come up and go up to people and talk. Okay, ये बात अलग है कि यहाँ पे आप मेरा एक अलग रूप देखते होगे, but personally I am not like that. I don't speak much क्योंकि पसंद ही नहीं है, पता नहीं ज्यादा बातें करना, सुनना पसंद है तो अच्छी बात है। Sir says thank God for that. <laughs> तो वो बात है कि उस समय से मैंने अपने आप को प्रेजेंट करना सीख लिया और स्टेज करेज जो है मैंने अपना वहां से मिटाना शुरू कर दिया, और this really helped in my career. So what is actually important are also these things along with the bookish knowledge. देखो, हर कोई बच्चा जो CA फाइनल पास होने वाला है वो CA बनने वाला है और सभी के पास यही चीजों का नॉलेज है, बट कैसे आपने अपने इस नॉलेज को पेश किया है, प्रेजेंट किया है, इज ऑल्सो इक्वली इंपॉर्टेंट। तो इसीलिए जवाब दो, गलत होता है तो भी आप कोशिश तो करो जवाब देने के लिए। मेरे क्लास में मैंने आपको कल भी कहा था, मैंने बहुत सारी चीजें आप लोगों के बारे में सोच के रखी हुई है। जैसे recently in the last batch we conducted a youth उत्सव, जहां पे बच्चा अपने टैलेंट को पेश करेगा in front of everyone. We had around 1500 kids, हमारे ही सारे बच्चे थे फाउंडेशन के और इंटर के, उनके सामने स्टेज पे जाके परफॉर्म करना in itself was a very big challenge. और हमने एंकरिंग के लिए एक नहीं, दो नहीं, 20 बच्चे को you know encourage किया था एंकरिंग करने के लिए। और धीरे धीरे करके ये इवेंट 12 घंटे के लिए चला, सुबह 10 बजे शुरू हुआ था और रात के 10 बजे तक इवेंट चला। और इस द-, इस पूरे 12 घंटे के इवेंट में there were 10 boys and 10 girls who did the anchoring, दो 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 घंटे के स्लॉट्स में, कुछ बीच में क्राउड में आके, कुछ फैकल्टीज के साथ हमारे साथ कुछ गेम्स खेले, कुछ हमारे मजाक उड़ाए, कुछ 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 कर रहे थे वो, but they really developed that confidence. This I want from you all. So basically it's not only about what you are learning in class, it's about these small small elements. मैंने टेस्ट तो लिए ही है, टेस्ट तो is a part of our curriculum, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए एग्जामिनेशन देने के लिए, but we are also going to conduct quizzes in the class. तो वो क्विज में मैं एक लीडर बनाऊंगी, फिर हर एक बच्चे को उस ग्रुप में आंसर देने का मौका दूंगी मैं, तो उससे क्या होगा, आपका स्टेज करेज डेवलप होगा और वो कॉन्फिडेंस आएगा। और जब आप पूरे क्राउड में सही जवाब दोगे, you will be self motivated to learn more and to study more. External motivation तो मैं देते रहोगी, बट मैं क्या बताती हूँ क्या होता है। एक्सटर्नल मोटिवेशन जो होता है ना, कुछ समय के लिए ही इंपैक्ट करता है, आज मैं मोटिवेट करूंगी, एक हफ्ता दो हफ्ता you will be all charged up, but then you will come back to square one. What is the most important is self-motivation. These little, little things, okay, will self-motivate you to work harder and do something which is above the rest, which will make you those students who are in that 6% crowd who's going to clear the examination. And believe me, एक बार आप एग्जामिनेशन क्लियर होते हो और आर्टिकलशिप के लिए इंटरव्यू दोगे ना, हर बेटा बाप ही है बच्चा, क्योंकि देखो 25% फाउंडेशन में क्लियर हुआ है वो और 5% इंटर में हुआ है, मतलब ही is like Einstein का बाप ही बच्चा। बट इंटरव्यूअर कौन सा बच्चे को सिलेक्ट करेगा? वो बच्चा जिसने कॉन्फिडेंटली अपना जवाब दिया है। नॉलेज तो सभी के पास है। आप खुद जब डॉक्टर के पास जाते हो, सपोज आपकी तबीयत खराब हो गई, आप एक डॉक्टर के पास जाते हो, से एक डॉक्टर राम, चले गए उनके पास, वो आपको फिजिकली एग्जामिन करते बोलते शायद वायरल है या शायद बाहर का खा रहे हो, क्लाइमेट चेंज हो गया है, पानी चेंज हो गया है, पेट गड़बड़ हो गई होगी, उसके वजह से बीमार हो, ये दवाई ले लो, नहीं ठीक हुआ तो 3 दिन बाद वापस आ जाना। ऐसा एक डॉक्टर है राम जो ऐसा कह रहे हैं, और एक दूसरा डॉक्टर है श्याम जो आपको डायग्नोस करते हैं और एकदम कॉन्फिडेंटली बोलते हैं आप टेंशन मत लो, खाने के टाइमिंग चेंज हो जाने के वजह से और पैटर्न चेंज हो जाने के वजह से you are not feeling well, more than physical it is more mental, ये दवाई ले लो, रेस्ट कर लो, आप 2 दिन में ठीक हो जाओगे, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। वहां पे ही पेशेंट 50% ठीक हो जाता है in the attitude of that doctor कि भाई मेरे को कुछ जानलेवा बीमारी नहीं है भाई, ठीक है मैं ठीक हो जाऊंगा। वहीं पे डॉक्टर जो बोलता है ना जिस तरह से, उस कॉन्फिडेंस से, वो पेशेंट जो है आधा वहीं पे ठीक हो जाता है। That's the difference. Doctor तो दोनों भी बने हैं, एमबीबीएस की डिग्री दोनों के पास भी है, बट उसका जो कॉन्फिडेंस था और जो एटीट्यूड था, that made the difference in the life of the patient. That is how it is going to be with you all also. और ये समय ज्यादा दूर नहीं है, 8 महीने बाद ही आपकी एग्जामिनेशन है, जिसके 1-2 महीने बाद आपका रिजल्ट है। मतलब आप समझ लो 1 साल बाद is the time when you all will be giving interviews. So how you are portraying your knowledge is also going to make a difference. तो इसलिए जवाब दो क्लास में, ऐसा मत सोचो कि बाजू वाला या बाजू वाली क्या सोच रही है। You have to do it for yourself. Fail होएगे तो कोई नहीं देखेगा आपके पास, ये बाजू वाली भी नहीं जिसको आप इतनी इज्जत दे रहे हो, ठीक है। So don't think about what others are thinking, do all these things which is important for you, for your life. Finally at the end एक ही चीज आपके साथ हमेशा रहने वाली है और वो है आपकी डिग्री।
बाकी लोगों का पता नहीं, बाकी चीजों का भी पता नहीं, कितनी चीजें ऑब्जेक्टिव चीजें जो है, मटीरियल चीजें, कौन सी चीज आज है नहीं है कल, या लोग भी आज है नहीं है इंसान कल, कुछ भरोसा नहीं है। हो सकता है आपका सपोर्टर भी है बट कुछ अनहोनी हो गई, इंसान ही नहीं रहा वो, तो you can not rely on anything nor any person. Only thing that is going to be till the last day of your life is your degree and your career and the goodwill and the name that you have created for yourself. So you really need to work for it, and these small, small things will really make a difference. छोटी-छोटी चीजें, ये जो आप क्लास में जवाब दे रहे हो, क्लास में खड़े होके आप एटलीस्ट बोल पा रहे हो, will really make a difference. और ये करना चाहिए आपको, अगर अपॉर्चुनिटी मिली है आपको इसका फायदा उठाना चाहिए। It will make a difference, not today but चार महीने बाद जब मैं आपको देखूँगी ना, मैं आपको बोल पाऊँगी देखो आप कैसे आए थे और आप कैसे जा रहे हो क्लास के बाद, आप खुद देखना आपका डिफरेंस है ना। अच्छे बच्चे हो ना आप लोग, जवाब दोगे ना क्लास में? वेरी गुड। चलो तो देखो ये ही था वो decision by the court of law. सब लोग साथ में रीड करेंगे। नाउ कम ऑन, चलो। The court held that separate person from the company that he has formed. As Lee was killed, so she was entitled for the compensation. ये केस law का नाम क्या है बोलो तो? Lee versus Lee Air Farming. और एक लास्ट केस है Guzdar versus the commissioner of income tax. There was a tea manufacturing company and there was this lady, Mrs. Guzdar, who had purchased the shares of this company. साल भर इस कंपनी ने बिजनेस किया और बिजनेस करने के बाद प्रॉफिट कमाया और प्रॉफिट दिया to the members by the way of dividend, by the way of, तो इस मोहतरमा को भी कुछ डिविडेंड मिला। Okay, she received dividend in respect of the shares that she had purchased. अब देखो, जब इनकम tax रिटर्न फाइल करने की बात आई, उन्होंने क्या किया, सिर्फ 40% जो डिविडेंड इनकम है उसको टैक्सेबल ट्रीट किया और कहा 60% is agricultural income which is not liable for taxes. You all know ना, agricultural income is exempt from taxes. तो अब मैं आपको कुछ इनकम tax का छोटा सा प्रोविजन बताना चाहती हूँ which is relevant for this case law. बाकी तो पूजा मैम एक्सपर्ट है ही। देखो, कुछ कुछ कंपनीज होती है, tea manufacturing company, rubber manufacturing company और कॉफी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज, जिनकी एक्टिविटीज में दोनों चीजें होती है, agricultural as well as manufacturing. जैसे जो कॉफी आप पीते हो, जो पाउडर्ड कॉफी होती है, ऐसा नहीं होता है पाउडर्ड कॉफी खेत में मिल ली और डाल दिया दूध में। कॉफी के प्लांट्स होते हैं, उन कॉफी प्लांट्स में कॉफी के फ्लावर्स होते हैं, बीन्स जिनसे बनते हैं, उसको प्रोसेस किया जाता है, क्रश किया जाता है, फिर वो कॉफी का पाउडर बनता है जिसको हम दूध में मिलाकर कॉफी की तरह लेते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे there is a mix of both activities, there is a mix of both the activities, agricultural also, plant को ग्रो करना, उसका ख्याल रखना, और वो मतलब बेसिकली फ्लावर को प्लक करके फिर फैक्ट्री में होता है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। वैसा ही टी के लिए होता है, चाय पत्ती, और वैसे ही रबर के लिए भी होता है। तो ये कंपनीज जो थी वो दोनों एक्टिविटीज कर रही थी, agricultural also and manufacturing also. Companies क्या कर रही थी, ज्यादा से ज्यादा एक्सपेंसेस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में डाल रही थी और ज्यादा से ज्यादा इनकम एग्रीकल्चरल बता रही थी, जिससे क्या हो जा रहा था, इनकम कम तो tax कम। हाँ हाँ है ना, तो इनका खेल था, क्योंकि एग्रीकल्चरल इनकम होती है एग्जेम्प्ट फ्रॉम tax, इनका खेल था ये, उनको यही चीज करनी थी, ज्यादा से ज्यादा आप एग्रीकल्चरल इनकम बताओ और कम से कम मैन्युफैक्चरिंग इनकम बताओ ताकि हमारा tax कम से कम हो जाए। सही या गलत? डिपार्टमेंट को ये मिसचिफ के बारे में पता चल गया, डिपार्टमेंट को ये मिसचिफ के बारे में पता चल गया, इसलिए डिपार्टमेंट ने क्या किया, कह दिया हम इस प्रोसेस को स्टैंडर्डाइज कर देंगे। Virtual students, I hope you all are with me, standardise कर लेंगे। चाहे आपका कितना भी खर्चा एग्रीकल्चर में गया हो, कितना भी खर्चा फैक्ट्री पे गया हो, कितना भी पैसा सेल करके हुआ, हमें कोई लेना देना नहीं है एक्चुअल से। हम प्रिजम्पशन बेसिस पे काम करेंगे और कहेंगे ये जो टी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसका 60% एग्रीकल्चरल इनकम है, तो सपोज एक चाय पत्ती का पैकेट बेच के 100 रुपए आए, ये 100 रुपए में से 60 रुपए is agricultural and 40 rupees is manufacturing, जिस पे आपको क्या देना पड़ेगा, tax. कुछ आई बात समझ में? ये मोहतरमा ने क्या किया, जो डिविडेंड इनकम मिला है उसको 60-40 में स्प्लिट कर लिया और कहा I am liable for tax only for that 40% और उसी पे मैं tax दूंगी।
अब बताओ मुझे कितने इनकम पे उसको tax देना चाहिए, 100, 60 या 40? सबसे पहले इसने हैंड रेज किया। एक मिनट माइक ले लो, माइक कहाँ गया, दे दो तो उसे। आपका नाम और कहाँ से हो वो भी बता दीजिए। Virtual students please answer.
Ma'am, my name is Kundan Kumar and I'm from Punjab.
क्या बात है, बोलिए।
Ma'am, Mrs. Guzdar must pay the tax at, at rupees 100 because the ben-, uh, exemption is for the company. She is not a part of a company as per a separate legal entity. She is a member, so the company is different. So she should not get the benefit of this, uh, exemption.
क्या बात है, सही कहा है इसने, आपको पता है? और एक बच्चे से मैं जवाब चाहती हूँ। क्या नाम बताया आपका? I am so sorry, I forgot. Kundan Kumar. एक बार कुंदन कुमार के लिए जोरदार तालियाँ। I want somebody from the girls to answer यार। बोलो, 160 या 40 पे tax देना चाहिए?
मैम हंड्रेड पे देना चाहिए, कंपनी अलग मेंबर्स अलग। मतलब जो कंपनी का डिविडेंड है, कंपनी ने प्रॉफिट कमाया है पूरा हंड्रेड रुपीज़, तो कंपनी ने tax पूरा हंड्रेड पे भरना चाहिए। मतलब कंपनी का वो सिक्सटी फोर्टी पे होएगा, पर
हाँ, कंपनी का जो 100 रुपीज है वो 60-40 पे स्प्लिट होगा।
पर गुजदार का नहीं हो
गुजदार का डिविडेंड इनकम जो है वो 60-40 में स्प्लिट नहीं होगा।
नहीं होगा।
क्या बात है, इन दोनों भी बच्चों के लिए जोरदार तालियाँ। दोनों ने एकदम सही जवाब दिया है। और वर्चुअल स्टूडेंट्स में से भी कुछ बच्चे हैं, माइक आपके पास ही रखो, जिन्होंने सही जवाब दिया। एक बार मैं चाहती हूँ कि आप लोग उनके लिए तालियाँ बजा दो यार, वर्चुअल बच्चों के लिए। पार्थ, रुचि, आशीष कुमार, कनिका, पारस और बहुत सारे बच्चे जिन्होंने जवाब दिया है। I will not be able to read the name of every kid, but सबसे पहले सही जवाब दिया है जानवी। जानवी के लिए जोरदार तालियाँ बजा दीजिए प्लीज। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे कंपनी जो है, कंपनी अलग है गुजदार से। कंपनी की ये इनकम है जो हम 60-40 में स्प्लिट करने वाले हैं। कंपनी की ये एक्टिविटीज है जो एग्रीकल्चरल है और नॉन एग्रीकल्चरल है। गुजदार ने तो क्या किया है, शेयर्स में इन्वेस्ट किया है। उसको जो पैसा मिला है डिविडेंड के रूप में वो तो उसका डिविडेंड इनकम है। सोचो ना, गुजदार ने क्या किया है, शेयर्स में इन्वेस्ट किया है, सही है गलत? और शेयर्स से उसको क्या डिविडेंड आया है? अरे आया या नहीं आया है? गुजदार ने क्या एग्रीकल्चरल एक्टिविटी की थी? गुजदार ने क्या टी प्लांटेशन में किया था कुछ काम? गुजदार ने तो पैसे देके शेयर्स खरीदे थे और इन्हीं शेयर्स पे उसको रिटर्न मिले in the form of dividend, in the form of. Guzdar की ये एग्रीकल्चरल और मैन्युफैक्चरिंग इनकम नहीं है, गुजदार की तो ये इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी है और इसलिए गुजदार को देना पड़ा tax on the full dividend that she received. It's a Supreme Court decision and that is why this case becomes really very important. ये डिसीजन सब लोग एक साथ एक आवाज में रीड करेंगे। Now, come on. The Supreme Court held Having its own business and own income. Business company का इनकम भी कंपनी की, तो स्प्लिट भी कंपनी करेगी। आगे, But the same income when received by shareholder Guzdar is dividend income, and this cannot be regarded as agricultural income, and thus tax was payable on the complete dividend income that she received. So all these were the features of a company. कोई अगर आपको पूछता है कि कंपनी कैसी होनी चाहिए, आपने फाउंडेशन में सिर्फ क्लैप्स पढ़ा था, ओके, नाउ इंटर में obviously inter is the next step, तो ज्यादा फीचर्स होने चाहिए। कोई अगर आपको पूछता है कंपनी कैसी होनी चाहिए, आपको बोलना चाहिए कंपनी होनी चाहिए टॉप क्लास। कैसी होनी चाहिए? Top class. T is for transferability of share, O is for ownership अलग, मैनेजमेंट अलग, P is for perpetual succession, C is for L is for limited liability, A is for artificial person, S for share capital, S for separate legal entity. एक बार मैं सारे पॉइंट्स को वापस समराइज करना चाहती हूँ before giving it an offer today. देखो, हर एक कंपनी के शेयर्स ट्रांसफरेबल होते हैं, चाहे आपकी कंपनी प्राइवेट है या चाहे आपकी कंपनी पब्लिक कंपनी के तो शेयर्स फ्रीली ट्रांसफरेबल होते हैं, टेंशन ही नहीं है। बट क्या प्राइवेट कंपनी के शेयर्स भी ट्रांसफर किए जा सकते हैं? मैंने आपको रियल लाइफ एग्जांपल दिया था फ्लिपकार्ट प्राइवेट लिमिटेड का। Ownership is separated from the management. Owners company के मेंबर्स होते हैं जो पैसे डाल के ओनरशिप का हिस्सा ले लेते हैं। बट जहां तक मैनेजमेंट की बात है, managers are the directors who participate into the day to day activities of the company. ठीक है, और हमारे मेंबर्स को डे टू डे एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने का अधिकार नहीं दिया गया है, नहीं दिया गया है। परपेचुअल सक्सेशन, मैंने ca राकेश झुनझुनवाला का प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दिया था जहां मैंने कहा था though he was a stake holder of 40% of the shares of that airline company, उनकी डेथ से कंपनी के स्टेटस को अफेक्ट नहीं हुआ है। A company has a perpetual succession. Perpetual मतलब कंटिन्यूअस और सक्सेशन मतलब एग्जिस्टेंस।
मेंबर्स आएंगे, मेंबर्स जाएंगे, बट कंपनी जैसी है वैसी की वैसी ही रहे, जन्मों जन्मों तक, युगो युगों तक कंपनी का एग्जिस्टेंस चलता ही रहेगा। आज के जमाने में कॉमन सील मैंडेटरी है या ऑप्शनल है? तो अगर कॉमन सील है क्या बात है, और अगर ना है तो भी क्या चलेगा? It's like a signature for the company form of organisation. फिर लायबिलिटी किसकी लिमिटेड होती है? मेंबर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है, और कितने हद तक लिमिटेड होगी that will depend upon the type of the company. Next, company artificial person है या फिक्टिशियस? तो it's an artificial person and it is created by law and it can only be dissolved by law. Share capital, company में होता है share capital. This capital is shared by everyone and therefore it is known as share capital. And lastly हमने देखा था सेपरेट लीगल कंपनी अलग, मेंबर्स अलग, कंपनी अलग, डायरेक्टर्स अलग। और उसी को समझाने के लिए हमने तीन केस लॉज भी देखे थे, Salomon versus Salomon and company. Virtual students जवाब दो, Lee versus Lee air farming, and last Guzdar versus commissioner of income tax, जहां पे हमने बताया था कंपनी शेयर होल्डर्स से, डायरेक्टर्स से और एम्प्लॉयज से अलग होती है, उसका अपना स्टेटस होता है in the eyes of law. एक काम करो, नोटबुक्स लाइए सब लोगों ने, ये लिखोगे, लिखते लिखते अपने आप को सवाल भी पूछना, जवाब देने आ रहा है या नहीं। उसके बाद यहां पे चार बच्चे आएंगे और सारे फीचर्स मेरे को बताएंगे एक साथ। Any four kids, write down, first write it down. I will just play some song for all. इतनी मेहनत कर रहे हो आप लोग, इतना तो बनता है।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update from Tips Official.
Please write this in your notebook. Features of a company. Virtual students, आपने भी लिखना है।
कुछ पाने की हो आस आस, करे अरमा हो जो खास खास आशाएं, हर कोशिश में हो बार बार, करे दरियाओं को आर पार आशाएं, तूफानों को चीर के मंजिलों को छीन ले आशाएं खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की, अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी।
I want two girls and two boys.
आशाएं खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की, अब मुश्किल नहीं कुछ भी,
MT मतलब memory technique.
उड़ जाए लेके खुशी अपने संग तुझको वहाँ, जन्नत से मुलाकात हो, पूरी हो तेरी हर दुआ। आशाएं खिले दिल की, उम्मीदें हंसे दिल की, अब मुश्किल नहीं कुछ भी, नहीं कुछ भी। आशाएं खिले दिल उम्मीदें हंसे दिल की, अब।
Are you all done writing? Yes, even the virtual students are done with the writing part. Okay, who is coming? Come. Any two girls, आ जाओ जल्दी से आ जाओ, मैं किसी को बुला रही नहीं हूँ, माइक दे दो, आ जाओ कोई भी दो बच्चे जिन्होंने जवाब नहीं दिया है आज, वो लोग आ जाओ। सो, पहले आप नाम बता दो अपना, आप कहाँ से हो आप बता दीजिए।
Um,
यहाँ पे आ जाओ, पूरा इंडिया आपको देखना चाहता है।
Adish Jain, I am from Madhya Pradesh.
Okay, तो बताइए कंपनी कैसी होनी चाहिए? इसको मैं बंद कर रही हूँ, आप मत देखना,
Yes, ma'am.
बोलिए।
Um, top class.
Okay, एक एक करके अभी पॉइंट्स बताओ।
Transferability of shares. Um,
बोल रहा है, बोल रहा है, बोल लो।
transferability of shares. Um, s- uh, separate ownership.
From what? Ownership is separate from what?
Oh, I have to tell transferability of shares.
Management.
Uh, um, transferability of shares only. Transferability of shares. Uh, the uh,
O is for separation of ownership and management. P is for
Perpetual succession. C is for common seal. L is for limited liability. A is for artificial person. S for share capital, and S for separate legal entity.
अरे आप लोग ही आ जाओ इधर। <laughs> एक काम करती हूँ, कल कैमरा ही घुमा लेती हूँ मैं। <laughs> ठीक है, अभी एक लड़कियों में से किसी को चांस देते हैं।
My name is Sanvi Khatu and I'm from Maharashtra, Mumbai. T is for transferability of shares. Uh, O is for, uh, separate separation of ownership and management. P is for perpetual succession.
क्या बात है,
C is for common seal. L is for limited liability.
Very good,
A is for artificial per-, artificial person. S is for share capital, and S is for separate legal entity.
Wow, wonderful, very good. आ जाइए बेटा।
My name is Mohammed. T is for transfer, uh, transferability of shares. S is, uh, uh, O is for, uh, separate ownership and management. P is for perpetual succession. C is for, uh, common seal. Uh, L is for limited liability. A is for artificial person. S is for, uh, share capital, and, uh, S is for separate legal entity.
अरे कितना डर रहे हो आप, कितना डर रहे हो, आके फटाफट फटाफट बोल दिया। <laughs> चलो जोरदार तालियाँ मोहम्मद के लिए।
My name is sorry. My name is Sheetal Rai. I am from Ulhasnagar, Thane district. Uh, our company must be top class. T is for transferability of shares, separate ownership and management, perpetual succession. Class, uh, C for common seal, legal entity, artificial person, sep-, share capital, separate legal entity.
And L is for limited liability.
Limited liability.
चलो जोरदार तालियाँ चारों बच्चों के लिए। वेरी गुड, क्या बात है यार, wonderful and keep it up. तो एक बार मैं चाहती हूँ आप लोग सब, बस आखिरी आखिरी बार वर्चुअल स्टूडेंट्स आप लोग भी चैट बॉक्स में लिख सकते हो, बता दो कंपनी कैसी होनी चाहिए। यू मे बी सीटेड, बोलो। Top class, C is for transferability of, O is for ownership अलग, मैनेजमेंट अलग, P is for, C is for, L is for, A is for, S for share capital, S. आप सब लोगों के लिए ये मेरे तरफ से। Thank you so much, have a wonderful day. आज के लिए इतना ही है, धन्यवाद, कल मिलते हैं, bye bye, bye bye virtual students.